नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई थिंक सभी लोग काफ़ी स्वस्थ होंगे। अब तो कोरोना का प्रभाव भी धीरे धीरे कम हो रहा है हमारे देश में और अब सही मायने में फिर से नई चीज़ों की शुरुआत होगी। दोस्तों, मैं हाजिर हूँ इस video में UPSC PT 2021 का जो एग्ज़ाम है वो किस तरह से हमें उसमें तैयारी करनी चाहिए, और हम लोग एक नया बैच शुरू कर रहे हैं आज से ही UPSC PT 2021 के लिए। और इस सिलसिले में एक Demo क्लास का प्लान किया गया है दोस्तों। तो आइए देखते हैं हम लोग किस तरह से 2021 के एग्जामिनेशन को हम बेहतर ढंग से टैकल कर पाएँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Indian Economics का काफ़ी महत्व है PT परीक्षा में, मेंस में भी दोस्तों। और PT में अगर 20 सवाल, मतलब एक तरह से आप मान लें Economics से पूछे जाते हैं, 100 आइटम में से 20 सवाल अगर आप मान लें कि Economics के हैं तो ये लगभग ठीक ही मान्यता होगी। कई बार कम ज़्यादा होते हैं, लेकिन 20 का औसत अपने आप में एक सही औसत है। तो दोस्तों 20 प्रश्न यानी कि वन फिफ्थ वेटेज आप कह सकते हैं Indian Economy को मिला हुआ है, तो ये अपने आप में काफ़ी सिग्निफिकेंट हो जाता है। और Indian Economy दोस्तों, सिर्फ जो Indian Economy हम पढ़ते हैं वो सिर्फ Indian Economy के लिए ही यूजफुल नहीं है या Economics ही नहीं है वो। अगर आप पॉलिटिकल साइंस का सिलेबस देखें तो उससे भी Economics की मैचिंग हो जाती है एक तरह से। कई सारे टॉपिक्स है, टैक्सेशन जो है वो एक प्रकार से फेडरल इश्यू बन जाता है, फाइनेंस कमीशन वगैरह के मैटर्स हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों Economics पॉलिटी से रिलेशन बना देता है, सामाजिक मुद्दों से इसका रिलेशन बन जाता है। और I think जो कल, आज 10 जनवरी है, और कल जो मेंस पेपर हुआ था UPSC का जीएस सेकंड, उसमें गरीबी से रिलेटेड 3-4 प्रश्न पूछे गए थे। I think 2 प्रश्न पूछे गए थे, माफ़ कीजिए। तो दो प्रश्न जो थे, बाकी और भी प्रश्न थे Economics से रिलेटेड, लेकिन गरीबी से रिलेटेड 2 प्रश्न थे और दोनों प्रश्न काफ़ी अच्छे थे। और जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि उन दोनों प्रश्नों को आप तभी सोल्व कर सकते हैं जब आपकी Economics बहुत अच्छी हो। जैसे मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में उसमें पूछा गया, तो ये बहुत ही अपने आप में एक अलग तरह का सूचकांक है। हम देखेंगे, मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो मेरी PT की क्लासेज होंगी उनमें multi dimensional poverty index, mains की क्लासेज में भी हम लोग देखते हैं। और पॉवर्टी और हंगर से रिलेटेड जो टॉपिक्स है वो मैंने आमतौर पर देखे हैं कि जीएस सेकंड मेंस में पूछे जाते हैं। और उसकी मोटी मोटी वजह मेरे को जो नज़र आती है वो ये नज़र आती है कि गवर्नेंस की वजह से ये ऐसा है।
जिस देश में गरीबी और भूखमरी है वहाँ पर हम गवर्नेंस नहीं मान सकते एक तरह से। इसीलिए मुझे लगता है कि गरीबी और हंगर के टॉपिक्स जो है वो जीएस सेकंड में UPSC पूछ रही, बारंबार पूछ रही है, पुराने पेपर्स पे अगर आप उठा के देखते हैं तो। तो दोस्तों ये सभी लिहाज से एक तरह से बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है Economics और अन्य विषयों की अंडरस्टैंडिंग के लिए भी। एथिक्स वाला मेंस का पेपर आप देखते हैं तो उसमें भी कॉरपोरेट गवर्नेंस और इस तरह के टॉपिक्स हैं। तो Economics जब तक साउंड नहीं होगा दोस्तों तब तक मतलब अन्य विषयों में भी आपकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं हो पाएगी। निबंधों में उसकी बहुत अच्छी भूमिका है। तो दोस्तों Economics को सिर्फ Economics की निगाहों से नहीं देखा जाना चाहिए और उसको एक बृहत्तर पर्सपेक्टिव में देखने की आवश्यकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो PT का बैच हम लोग शुरू कर रहे हैं इसमें लगभग मैं दो दो घंटे की अगर आप एक क्लास मानते हैं, वीडियो क्लासेस यहाँ पर होंगी और ऑनलाइन ये कोर्स अवेलेबल करवाया जाएगा। आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे और रजिस्टर करेंगे तथा वहाँ से आपको ये लॉगिन आईडी और पासवर्ड बनाने पड़ेंगे और उसके माध्यम से आप वेबसाइट पर जाकर अपने यूज़र नेम और पासवर्ड के ज़रिए ये क्लासेस देख पाएंगे। हमने अपना ऐप भी डेवलप किया है और उस पर मतलब वो तैयार ही है, हम चाहें तो उस पर क्लासेस दे सकते हैं। तो एंड्रॉयड का ऐप भी हम लोगों ने बनवा रखा है, तो कोई इश्यू नहीं है उसमें। लेकिन ये सारी की सारी ऑनलाइन क्लासेस हैं। लेकिन मेरी ये कोशिश रहेगी दोस्तों, आमतौर पे हमारे यहाँ स्टूडेंट आते हैं, इंक्वायरी करते हैं, जो इस वाले पीरियड में पोस्ट कोरोना जो पीरियड है उसमें जो इंक्वायरीज हैं उसमें बार बार स्टूडेंट्स एक ही सवाल करते हैं कि ऑफलाइन क्लासेज कब शुरू होगी, ऑफलाइन क्लासेज कब शुरू होगी। लेकिन हमारे यहाँ जिस तरह से हम लोग क्लास लेते हैं या मैं जो क्लास में पढ़ाता हूँ वो बिल्कुल ऑफलाइन की तरह ही पढ़ाता हूँ। जैसे हम आमतौर पे क्लास में क्या करते हैं, जो ऑफलाइन क्लासेस होती हैं उसमें क्लास में आते हैं और फिर उसके बाद में टॉपिक का चुनाव करते हैं, बोर्ड पर लिखते हैं, उसे थोड़ा सा उसको बताते हैं, फिर लिखाते हैं और फिर समझाते हैं, फिर लिखाते हैं, फिर समझाते हैं। तो वही चीज़ हमारी ऑनलाइन क्लासेस में भी रहेगी, सेम वैसे ही रहेगा जैसे कि आप क्लासरूम में बैठे हुए हैं, टीचर सामने है और आपको लिखवा रहा है। और मेरे यहाँ पर तो पूरी कोशिश यही रहती है कि सारे क्लास नोट्स हम मतलब जितने भी नोट्स हैं वो क्लास में ही डेवलप कराएं और प्रिंटेड मटेरियल पर कम से कम निर्भर रहें और क्लास नोट्स को डेवलप ज़्यादा करें। और Economics वैसे भी निरंतर बदलने वाला विषय है, तो उसमें परमानेंट मटेरियल देने की स्कोप मतलब उतनी बढ़िया नहीं होती है, उसमें फिर अपडेशन के इश्यूज बहुत ज़्यादा पैदा हो जाते हैं। लेकिन जब आप क्लास कर रहे हो, टीचर क्लास दे रहा है, तो उसी पीरियड में हर टॉपिक से रिलेटेड जो अपडेशंस होते हैं वो अगर टीचर करवाता जाए तो वो सबसे बढ़िया तरीका होता है। तो मेरी क्लास में मेरी ये कोशिश रहती है कि जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाता जाऊं जाऊं वैसे वैसे जो भी नवीनतम चीज़ें हैं, जो भी नवीनतम फैक्ट्स अवेलेबल हैं हमारे सामने, उनको साथ में रखते हुए हम लोग चलें और कोर्स को कंप्लीट करें। तो हमेशा यही हैबिट मेरी रही है, चाहे मैं ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता रहा हूँ या फिर मैं ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ाता रहा हूँ। लेकिन फिर भी हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में जब PT होने वाला होता है, जैसे कि जून में PT है इस बार 2021 में, तो जून लास्ट में PT है, तो एक महीने पहले यानी कि आप मान लीजिए 27 मई, 20 मई, ये वाली डेट के आसपास हम लोग करंट Economy की क्लासेस देते हैं बच्चों को, जो हमारे अपने बच्चे होते हैं, प्लस जो जो बाहर के बच्चे हैं जिनको ये है कि ये कोर्स बहुत अच्छा है। और पिछले चार पाँच साल से हम करंट Economy का स्पेशल कोर्स डिज़ाइन करते हैं जिसमें 20 घंटे की क्लास देते हैं। तो 20 घंटों की क्लासेस में इतना ज़्यादा वर्क रहता है, मेरा खुद का भी इतना वर्क रहता है जितना मैं साल भर मेहनत नहीं कर पाता हूँ उतना मैं वो 10 क्लासेस के लिए वर्क करता हूँ। तो वो 10 क्लासेस में जितना भी अपडेशन वो फिर से हम लोग करवाते हैं। तो अगर कोई कमी रह भी जाती है मतलब आपके द्वारा या कि, मतलब हमारी साइड से, तो हम उसको कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। और उस उन क्लासेस का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा रहा अब तक। मान लीजिए करंट Economics के 10 सवाल आते हों, 20 में से 10 सवाल करंट Economy के हों, तो आपको 7-8 सवाल उन क्लासेस से मिल सकते हैं। और जिन लोगों ने इन क्लासेस को किया है वो इसके महत्व को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और हर बार वो क्लासेस करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये जो PT का कोर्स है इसमें और इसकी लॉन्चिंग भी बहुत ही बढ़िया टाइम पर है। आपको ये पता होगा कि अब सर्वे और बजट भी आने वाले हैं, तो उनका इंटीग्रेशन भी हम लोग कर लेंगे। और जैसे मैं पहली जो क्लास लूँगा दोस्तों, आज तो ये Demo क्लास है और अगली क्लास जो होगी हमारी राष्ट्रीय आय से स्टार्ट होगी क्लास, जो मैं आपको अभी अपना क्लास प्लान बताऊंगा। तो राष्ट्रीय आय से क्लास स्टार्ट होगी तो आपको पता होगा कि 7 जनवरी को, आज तो दोस्तों 10 जनवरी हुई है, 7 जनवरी को आपको पता होगा कि एनएसओ के द्वारा, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, पहले सीएसओ होता था सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, वो राष्ट्रीय आय के आंकड़े जारी करता था। और बाद में क्या हुआ कि सीएसओ और एनएसएसओ का आपस में मर्जर कर दिया गया और अब एनएसओ काम कर रहा है, जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। तो एनएसओ द्वारा 7 जनवरी को शाम को पाँच साढ़े पाँच बजे अग्रिम अनुमान निकाले गए 2020-21 के लिए।
2020-21 अब ख़त्म होने वाला है, लगभग हम जनवरी में हैं और लास्ट क्वार्टर में चल रहे हैं दोस्तों। तो मार्च में फरवरी और मार्च दो महीने और बचे हैं और एक ये जनवरी के बाकी दिन है, तो ये वर्ष ख़त्म हो जाएगा 2020-21, लेकिन अभी ख़त्म नहीं हुआ और एडवांस में अग्रिम अनुमान निकाले गए हैं एनएसओ के द्वारा। तो जब मैं राष्ट्रीय आय का चैप्टर आपको पढ़ाऊंगा मित्रों, तो उसमें जो नए एस्टिमेट आए हैं वो अपने आप इंटीग्रेट हो जाएंगे आपकी क्लास में। और 26 फरवरी के आसपास, 26 या 27 फरवरी को सेकेंड एडवांस एस्टिमेट्स आएंगे, तो वो सर्वे में इंटीग्रेट मतलब एक तरह से हो जाने चाहिए जहाँ तक मैं सोचता हूँ। तो वो सर्वे रिलीज हो जाएगा तो उसमें फिर अलग तरह के अपडेशंस हो जाएंगे। तो इस तरह से इसकी जो लॉन्चिंग है इस क्लास की, वो बहुत अच्छी लॉन्चिंग है और आप इसको धीरे धीरे आराम से करें। और दोस्तों मैं सोचता हूँ कि दो घंटे के video के बजाय मैं डेढ़ घंटे का video बनाऊँ ताकि ज़्यादा भार नहीं पड़े। और ऑनलाइन में थोड़ी सी दिक्कत रहती है कि हम अटेंशन को उतना होल्ड नहीं कर पाते और क्लास की बात अलग होती है। तो कुल मिलाकर अगर मैं नंबर ऑफ क्लासेस की बात नहीं करूं क्योंकि video कम ज़्यादा टाइम लेंथ का बन सकता है, तो मैं आपको लगभग साठ घंटे की क्लास, मतलब पचपन से साठ घंटे की क्लास PT की मैं आप लोगों को दूंगा और इस तरह से इस कोर्स को हम लोग पूरा करेंगे दोस्तों। तो आइए देखते हैं किस तरह से PT को हम समझ सकें, जो PT का एग्जामिनेशन है 2021 में हम उसको कैसे टैकल करें। तो मैं सबसे पहले आप लोगों के सामने UPSC ने जो सिलेबस बनाया हुआ है Indian Economy के लिए, वो सिलेबस किस तरह का है वो हम लोग देख लेते हैं और कैसे उस सिलेबस को हम एनालाइज कर सकते हैं पुराने पेपर्स के साथ, और क्या हमें पढ़ना चाहिए। जो UPSC ने सिलेबस लिखा है क्या वही हमारा सिलेबस है या उस सिलेबस को थोड़ा सा मतलब हमें हट के समझना पड़ेगा। तो देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये आप देखेंगे UPSC सिलेबस लिखा हुआ है, UPSC सिलेबस PT PT के लिए। तो अगर आप UPSC का सिलेबस देखते हैं तो दोस्तों UPSC ने ये सिलेबस आपके लिए मतलब लिखा हुआ है और इस सिलेबस को आप देखेंगे इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट वाला एक हेडिंग आपको UPSC PT के सिलेबस में दिखेगा। उसके अंदर जाकर अगर आप पढ़ते हैं तो आपको ये टॉपिक्स नजर आएंगे, poverty, inclusion, sustainable development, social sector initiatives और इटसेट्रा, यही Economics का सिलेबस उसमें दिया हुआ है। अगर मैं इन टॉपिक्स के हिसाब से बात करूं तो दोस्तों आपका जो सिलेबस है वो सात दिन में ख़त्म हो जाना चाहिए। सात दिन से ज़्यादा का, सात दिन भी मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया है इसके लिए, तो मतलब कुल मिला के चौदह घंटे पंद्रह घंटे के अंदर ये सिलेबस ख़त्म हो जाना चाहिए। लेकिन मैंने आपको साठ घंटे का सिलेबस बताया है इसमें, तो इसके पीछे ये वजह नहीं कि मैं आपको ज़्यादा पढ़ाना चाहता हूँ, इसकी वजह पुराने पेपर्स हैं। अगर पुराने पेपर्स आप उठाकर देखो, खास तौर से 2012 से 2012 से लेकर 20 तक के पेपर आप उठाकर देखते हो, 2020 तक के पेपर्स, तो दोस्तों उन पेपर्स के हिसाब से ऐसा लगता है कि और भी टॉपिक्स कवर किए जाने चाहिए इनके अलावा। और मैं सोचता हूँ कि जो दूसरे टॉपिक्स हैं वो ज़्यादा है संख्या में, बजाय कि वो टॉपिक्स जो UPSC ने लिखे हैं। तो अगर आप पुराने पेपर्स देखते हो और ये मान के चलते हो कि Indian Economy में लगभग UPSC 20 सवाल करती है ऑन एन एवरेज, तो दोस्तों ये वाले जो टॉपिक्स हैं, जो पॉवर्टी से लेकर सोशल सेक्टर इनिशिएटिव्स के तक के जो टॉपिक्स हैं, इनको अगर आप एक तरफ कर दो, राइट, और ये इटसेट्रा को एक तरफ कर दो, तो दोस्तों ये वाले टॉपिक्स से 20 में से पांच सवाल ही आते हैं, ये मान लीजिए आप। जो मेरी समझ है, जिस तरह से पेपर को मैंने एनालाइज किया एज ए टीचर, तो ये वाले टॉपिक से केवल पांच प्रश्न आपको दिखेंगे, उन्नीस बीस ऊपर नीचे हो सकता है। एक रफ आइडिया मैंने आपके सामने रखा। और दोस्तों पंद्रह सवाल इस शब्द से जुड़ेंगे, इटसेट्रा, जो मतलब अपने आप में डिफाइंड नहीं है, जिसको आप आदि कह रहे हो वो डिफाइंड नहीं है। पंद्रह सवाल आपको इटसेट्रा से मिलेंगे और पांच सवाल इधर से मिलेंगे। ये आपकी टोटल गणित है बीस प्रश्नों की। तो दोस्तों अगर इसके हिसाब से हम चलें, अपना प्लान बनाएं, तो हम पांच ही प्रश्न कर पाएंगे, और वो उसमें भी आधे तो हमारे गलत होने ही हैं, तो फिर हम Economics में कोई ठीक ठाक भी स्कोर नहीं कर पाएंगे। और इटसेट्रा वर्ड की तरफ जाते हैं तो समस्या क्या है कि इसको डिफाइन कैसे करें, क्या क्या इसमें पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों इसका मतलब साफ जाहिर हुआ कि हम सिलेबस को समझें तो जो UPSC ने लिखा हुआ है वही सिलेबस नहीं है। जैसे हम कहते हैं ना, a man is known by his deeds not by his words. एक व्यक्ति उसके कृत्यों से जाना जाता है, नहीं कि उसके शब्दों से जाना जाता है। तो शब्द UPSC क्या बोल रही है उससे नहीं हमें मतलब निकल रहा है। UPSC ने सवाल क्या पूछे उनको देखना है हमें, यानी उसका एक्ट कैसा रहा है, उसका डीड कैसा रहा है।
तो इस समस्या से निपटने के लिए मैंने फिर अपना एक क्लास प्लान तैयार किया है। उसके हिसाब से हम लोग अगर चलते हैं तो ये टॉपिक्स भी होंगे और इटसेट्रा का मुकाबला भी हम लोग कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप ये इसके बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ कि ये जो पांच मैंने लिखे जो इस वाली साइड से, उसका भी फिर आप मतलब एक वर्गीकरण कर सकते हो। इन पांचों को अगर आप देखते हो, पांच प्रश्न ये जो हम सोचने की साइड से आएंगे, उसका भी आप बंटवारा इस तरह से कर सकते हो, वन प्लस फोर कर सकते हो। वन प्लस फोर, इसका मतलब क्या है, ये चार सवाल जो है दोस्तों वो ये सोशल सेक्टर इनिशिएटिव से आने आएंगे आपको। सामाजिक क्षेत्र से जुड़ी हुई पहलें या कदम जिनको हम कहते हैं, इसमें बेसिकली गरीबों के लिए, महिलाओं के लिए, पिछड़ी जातियों के लिए, मतलब विभिन्न प्रकार की जो सामाजिक कल्याण की स्कीमें हैं वो मुख्य रूप से इसके अंदर आती है सोशल सेक्टर इनिशिएटिव्स में। और इसमें भी मैं आपको क्या करूंगा कि अपनी क्लास जब चलेगी तो उसमें मैं कुछ स्कीमों के मतलब आपको नाम दूंगा, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीमों के। वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड जो स्कीमें हैं उनसे ज़्यादा प्रश्न पूछता है UPSC हमेशा। तो अगर आप वो स्कीमें तैयार कर लेते हो तो आपके चार प्रश्न तैयार हो जाते हैं लगभग, और बाकी एक प्रश्न जो है एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, इधर चार की जगह तीन हो सकते हैं, इस तरह से ये बाकी के क्षेत्र से आएंगे आपको इधर, मतलब या तो गरीबी पर पूछ लेंगे, इंक्लूजन्स का मतलब ये समावेशी विकास से मतलब है इसका, इंक्लूजन्स का मतलब समावेश, तो समावेशी विकास का टॉपिक इसमें आ जाता है एक तरह से। तो इसमें आय की विषमताएं पूछी जा सकती है, उससे जुड़ी हुई चीजें पूछी जा सकती है। जैसे आय की विषमताओं में आपने जीनी गुणांक का नाम सुना होगा, कई लोग उसको गिनी गिनी बोलते हैं, गिनी गुणांक, सही उसका जो उच्चारण है वो जीनी गुणांक है, ये जो इस तरह से लिखा जाता है उसको जीनी। तो आपको जीनी गुणांक पे पूछ सकते हैं। इसमें एक लोरेंज कर्व होता है, उसके बारे में पूछ सकते हैं। ऐसे मतलब जो विषम एक क्विंटाइल रेशियो होता है, क्विंटाइल रेशियो होता है, एक पाल्मा रेशियो होता है, इस तरह की चीज़ें समावेशी विकास, मतलब जिस देश में विषमता हो, आय की विषमताएं हो, संपत्ति की विषमताएं हो, उस देश में समावेशी विकास नहीं हो सकता है। तो विषमताओं से जुड़ जाता है ये टॉपिक। अब उससे रिलेटेड चीज़ें आ सकती है, जैसे पाल्मा रेशियो, जिनी गुणांक, लोरेंज कर्व, क्विंटाइल रेशियो। ऐसे दोस्तों क्या है कि एक ह्यूमन ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो आती है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में एक इंडेक्स बनता है जिसको आप नाम सुना होगा I H D I, वो भी इससे जुड़ जाता है एक तरह से, inequality adjusted human development index, विषमता समायोजित मानव विकास सूचकांक। इस तरह के टॉपिक्स इसके अंदर आएंगे, तो इसको देखेंगे हम लोग जब पढ़ेंगे तब। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में आप सब लोग जानते हो कि विकास का पैटर्न आता है, विकास हम किस तरह से करें। विकास हमें इस तरह से करना चाहिए कि अंतर पीढ़ी क्षमता रहे संसाधनों के इस्तेमाल में। जो वर्तमान पीढ़ी जितने संसाधन इस्तेमाल कर रही है उससे कम संसाधन आने वाली पीढ़ी के लिए नहीं छूटने चाहिए। तो इसमें क्लब ऑफ रोम ने मतलब इस शब्द को ज़्यादा चर्चा में फैलाया और ये टर्म दिया गया था ब्रंटलैंड आयोग के द्वारा। और उससे जुड़े हुई जो चीज़ें हैं जैसे कि लिमिट्स टू ग्रोथ नाम की एक रिपोर्ट रही है चर्चा में, तो UPSC पूछ सकता है लिमिट्स टू ग्रोथ का रिलेशन किसके साथ है। ऐसे एक बार आया था क्लब ऑफ रोम के बारे में पूछा गया था डायरेक्टली इनडायरेक्टली, आप देखेंगे तीन चार साल पहले के PT पेपर में ये पूछा गया था। ऐसे तो इसमें पर्यावरण से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट आ सकते हैं, जैसे कि कुजनेट्स कर्व। अभी यूपीपीसीएस का एग्जाम हुआ था पिछले दिनों, तो उसमें कुजनेट्स कर्व के ऊपर पूछा गया, environmental Kuznets curve, carbon credit के कॉन्सेप्ट आ सकते हैं इसमें। इस बार के UPSC PT में भी इससे रिलेटेड सवाल पूछे गए थे 2020 की PT में, और मैंने दृष्टि के प्लेटफॉर्म पर यूट्यूब चैनल पर उनको डिस्कशन किया सारे प्रश्नों को, उसको भी आप सुन सकते हो सविस्तार, आप दृष्टि के यूट्यूब चैनल पे जाकर। और जो मैंने पेपर डिस्कस किया UPSC PT 2020 का, उसको ध्यानपूर्वक सुने और सबसे लंबा डिस्कशन मैंने उस पर किया है। जितने भी डिस्कशन हुए हैं वहाँ पर तीन घंटे का डिस्कशन है मेरा Economy के 20-22 प्रश्नों के लिए, और एक एक चीज़ को मैंने बहुत अच्छे से और धीरे धीरे प्यार से उसमें समझाया हुआ है। थोड़ा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा क्योंकि मैं बहुत स्लो स्पीड में बोलता हूँ आमतौर पर और धीरे धीरे समझाता हूँ, क्योंकि ये विषय ऐसा है Economics, इसमें मेरा दोष नहीं है, इस विषय की मांग ऐसी है कि आप जल्दबाजी दिखाओगे, हड़बड़ाहट में कुछ करोगे तो बच्चे डेवलप नहीं हो पाएंगे। तो लंबे समय से पढ़ाते पढ़ाते मैं हैबिचुएटेड हो गया उस चीज़ के लिए।
वो लगता है दिखने में ऐसा लगता है कि कम स्पीड है। ओके, तो इस तरह से दोस्तों आप समझे इस चीज़ को। पहले मैंने इनको इनसे आपको फ्री कर दिया है, मतलब अब पॉवर्टी के बारे में तो कहना ही क्या है, इस पे तो सब विस्तार बातें होगी, आगे मैं पढ़ाऊंगा इन सबको, सब आएंगे आपकी क्लास के अंदर। केवल जो सरकारी योजनाएं हैं इनके मैं नाम दूंगा आप लोगों को, एक लिस्ट पकड़ाऊंगा, उस, उसको आप तैयार करोगे एकदम सही हो जाएगा। और वो योजनाओं को क्लास में लेना मतलब उतना मुझे महत्वपूर्ण नज़र नहीं आता है, तो जो सरकारी स्कीमें हैं वो आप लोग खुद तैयार करेंगे, राइट। मैं पहले ही इसको पब्लिकली डिक्लेयर कर रहा हूँ, सरकारी योजनाएं जितनी भी है वो आप लोगों को तैयार करनी है। कुछ एक चीज़ें मेरी क्लास में आएगी बैंकिंग के क्षेत्र में, बाकी दोस्तों वो आपको प्रिपेयर करनी है, क्योंकि और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो क्लास में की जानी चाहिए। तो नियत समय पर आपका कोर्स भी पूरा हो, और स्कीमें तो फैक्चुअल टाइप की चीज़ें होती है तो उनको हम आसानी से तैयार कर सकते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा उस तरह का स्कोप नहीं होता है कि ये नहीं समझ में आ रहा। और फिर भी अगर ऐसा कोई इश्यू होता है कि आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही हो किसी स्कीम को लेकर, तो आप फ़ोन कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं और मैं उसका जवाब दूंगा आप लोगों को। तो दोस्तों इस एटसेट्रा शब्द से निपटने के लिए जो पंद्रह सवाल इस पे आ रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए हमें पुराने पेपर देखने चाहिए, जैसा कि मैंने आपको कहा। और पुराने पेपर्स अगर हम देखते हैं दो हज़ार बारह और उसके बाद के, तो किस तरह की टॉपिक्स होने चाहिए उनको ध्यान में रखते हुए मैंने अपना एक क्लास प्लान तैयार किया आप लोगों के लिए। तो please let us see that class plan. तो ये क्लास सिलेबस है जो मेरी क्लास के अंदर हमें पढ़ाई करनी है उसको लेकर। तो इसमें सबसे पहला जो चैप्टर है वो नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट का चैप्टर है, और इस तरह से आप इसकी टोटल काउंटिंग करते हो तो छह चैप्टर आपको दिखेंगे। National income and product, public finance, money and banking, financial markets, foreign sector, social sector. और सोशल सेक्टर में भी दोस्तों तीन चैप्टर मैंने फिर बनाए हैं, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन। तो नौ चैप्टर हो जाते हैं एक तरह से अगर आप इसको देखें तो, राइट। और ब्रॉडली अगर आप इसको डिवाइड करें तो छह चैप्टर यहाँ पर नजर आते हैं। और आप पुराने पेपर देखेंगे दोस्तों तो आपको नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट पे एक दो एक दो प्रश्न हर साल दिख जाएंगे, मिल जाएंगे आपको। एक आधे साल नहीं आते हैं तो वो एक अपवाद है। पब्लिक फाइनेंस यानी कि इसमें सरकार के टैक्सेस वगैरह से रिलेटेड सरकार का जो वित्त है, सरकारी वित्त है, उसको हम पब्लिक फाइनेंस कहते हैं। और इसमें सरकार की रेवेन्यू के सोर्स क्या हैं, सरकार के एक्सपेंडिचर कौन से हैं, एक्सपेंडिचर के टाइप्स कौन से हैं, एक्सपेंडिचर और इनकम के बीच में गैप तो नहीं है, गैप है तो उसको हम घाटा कहेंगे, घाटे के टाइप्स कौन कौन से हैं, और घाटों को कंट्रोल करने के लिए क्या लेजिस्लेटिव तरीके हमने अपनाए हैं, जैसे कि एफआरबीएम एक्ट वगैरह जो हमने लागू किए, तो एफआरबीएम एक्ट से रिलेटेड प्रश्न आ जाते हैं। उसमें तीन प्रकार के स्टेटमेंट माननीय वित्त मंत्री जी को संसद के सामने रखने होते हैं, तो वो एनुअल फाइनेंशियल और ये इस तरह के जो मिड टर्म strategy स्टेटमेंट वगैरह जो है, तो जो स्टेटमेंट वित्त मंत्री जी को रखने पड़ते हैं उन पे सवाल पूछ लेते हैं। इस बार की PT में, 2020 की PT में एफआरबीएम एक्ट के एक स्टेटमेंट के बारे में पूछा गया था। तो इस तरह से या टैक्स को लेकर सवाल आ जाता है, घाटों को लेकर सवाल आ जाता है, वित्त आयोग को लेकर सवाल आ जाता है, जीएसटी को लेकर सवाल आ जाता है। तो कुछ न कुछ सवाल इससे बने रहते हैं। अगर आप इस चीज को देखें जो UPSC ने सिलेबस दिया, तो इसमें कहाँ पर आपको नजर आ रहा है टैक्स वगैरह के मैटर्स आप किस जगह पर डालोगे, एफआरबीएम एक्ट से रिलेटेड मैटर किस जगह डालोगे, राजकोषीय घाटे से रिलेटेड मैटर्स किस जगह पर डालोगे। इनमें कहीं भी ऐसा एरिया नजर नहीं आ रहा है इटसेट्रा को छोड़कर जहां पर आप इसको रख सकते हो, जबकि UPSC सवाल कर रही है। तो हमें दोस्तों इस तरह से आप बाकी के लिए भी समझें। मनी एंड बैंकिंग पर इस बार के पेपर में काफी प्रश्न पूछे गए थे, हुंडी पर सवाल आया था, और दोस्तों कुछ सवाल ऐसे थे जिनमें विकल्पों के तहत call money market, commercial papers, certificates of deposits, इस तरह की चीज़ों को कहीं ना कहीं ऑप्शंस में डाला हुआ था। तो अगर हमें उनकी अवेयरनेस नहीं है तो हम ऑप्शंस को कैसे समझ पाएंगे फिर, और जब हमारे ऑप्शंस ठीक से नहीं समझ में आएंगे तो हम उत्तर नहीं कर पाएंगे। तो सवाल ये नहीं कि प्रश्न क्या है, सवाल ये भी है कि ऑप्शंस में कौन सी टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है, तो वो भी हमें पता होनी चाहिए। तो अगर आप समग्रता में देखें कि हमें तैयारी कैसे करनी चाहिए, तो हमें प्रश्न देखने के साथ उसके ऑप्शंस में भी जाना चाहिए कि ऑप्शंस में कौन-कौन सी चीज़ों का यूज हुआ है, वो भी प्रश्न का पार्ट है। तो दोस्तों मनी एंड बैंकिंग पर आपको सवाल दिखेंगे ही दिखेंगे, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ UPSC पूछता ही है। इस बार की PT में भी जैसे हुंडी के ऊपर एक प्रश्न था, तो ऐसे ही एक प्रश्न था, मतलब कोई व्यक्ति पैसा निकाल लेता है अपना बैंक से तो मनी सप्लाई पे क्या फर्क पड़ेगा, इस तरह के सवाल थे तो पूछे जाते हैं। फाइनेंशियल मार्केट्स पे सवाल आते ही हैं। देखा जाए तो हुंडी को आप यहाँ रखेंगे, मनी मार्केट के अंदर यूज होती है। तो फाइनेंशियल मार्केट्स के दो भाग होते हैं, मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट। तो कैपिटल मार्केट में स्टॉक मार्केट रिलेटेड प्रश्न होते हैं, बॉन्ड्स वगैरह से रिलेटेड प्रश्न होते हैं। जैसे एक बार सवाल पूछा गया था, मसाला बॉन्ड्स को लेकर सवाल पूछा गया, तो वो फाइनेंशियल मार्केट्स के अंतर्गत आएंगे।
फॉरेन सेक्टर पे सवाल आते ही हैं, एक्सचेंज रेट और एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी वगैरह को लिंक करके सवाल पूछ लेता है UPSC, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को लेकर सवाल पूछ लेता है UPSC, एफडीआई को लेकर सवाल कर लेता है UPSC, ट्रेड को लेकर कर लेता है, जैसे बांग्लादेश, श्रीलंका वगैरह के जो हमारे ट्रेड रिलेशंस हैं उनको लेकर भी UPSC ने इस बार के PT पेपर में सवाल किए थे। और भारत किन चीज़ों का एक्सपोर्ट करता है, किन चीज़ों का इम्पोर्ट करता है, बहुत बड़ा सेगमेंट है foreign sector. WTO, IMF, World Bank संस्थाओं के बारे में भी कुछ कुछ UPSC हर साल कुछ ना कुछ पूछता है। तो अभी मैं सिंपल फिर से इन टॉपिक्स पे थोड़ी थोड़ी बात करूंगा, लेकिन मैं एक बता रहा हूं आपको कि सवालों को देखें अगर हम तो इन सबसे सवाल जुड़ रहे हैं। ये समझाना मैं चाह रहा हूं कि ये टॉपिक्स मैंने क्यों लिए, इसमें इतने सारे टॉपिक्स का चुनाव क्यों किया, ये बता बता रहा हूं मैं आपको कि ये जो भी टॉपिक्स हैं इनसे एक दो एक दो सवाल आ, हर बार पूछे जा रहे हैं। और सोशल सेक्टर है तो सोशल सेक्टर तो खैर आपको तैयार करना ही है, उसने तो सिलेबस में दे रखा है, जैसे इस तरह से दिया हुआ है उसने सोशल सेक्टर इनिशिएटिव तो साफ ही लिखा हुआ है, पॉवर्टी इसने अलग दे दिया, तो हम लोगों ने यहाँ पर दोस्तों सोशल सेक्टर एक अलग बना दिया और पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन यहाँ पर कहीं पर भी नहीं आ रही है। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो और इन्फ्लेशन के बारे में आपको नहीं पता हो कि वो कैलकुलेट कैसे होती है, इंडेक्स कौन से होते हैं, और इस बार का PT पेपर देखेंगे आप सीपीआई वगैरह को लेकर, डब्ल्यूपीआई फूड आर्टिकल्स को कौन से इंडेक्स में ज़्यादा वेटेज दिया गया है। आप एक बार वो डिस्कशन सुनिए मेरा जो मैंने किया हुआ है, उससे आपको खूब अच्छे से पता लग जाएगा कि ट्रेंड किस तरह के आ रहे हैं UPSC में। और तो इन्फ्लेशन पे भी पूछ रहा है वो, बेरोजगारी वगैरह पर भी सवाल करता है, राइट। तो इस तरह से दोस्तों ये छह चैप्टर मैंने डिज़ाइन किए हैं जिनमें हमें मतलब आगे बढ़ते रहना है वन बाय वन करके। और जो सीक्वेंस मैंने यहाँ पर दे रखी है, जैसे नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट को मैंने पहले दिया हुआ है, तो हम सबसे पहले इसी को पढ़ेंगे। और इसको पढ़ने में थोड़ी मुश्किल होती है, कठिनाई महसूस होती है, क्योंकि इसकी शुरुआत ही किस तरह से होती है, जीडीपी से शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की हम लोग। और मैं ज़्यादा इस चक्कर में नहीं पढ़ता दोस्तों, एक चीज़ को आप ध्यान रखिए, मेरा पढ़ाने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट है और मैं सीधा मेन स्ट्रीम थिंकिंग में स्टूडेंट को ले जाता हूँ। और मैं दस तरह की चीज़ें इस तरह नहीं करता हूँ, जैसे क्लास को शुरुआत हम लोग इस तरह से भी कर सकते हैं कि Economics और Economy में क्या अंतर होता है, जो आमतौर पे आप कई जगह देखेंगे सबसे पहले ये पढ़ाना शुरू कर देंगे कि Economics और Economy में क्या अंतर होता है। इन ये हर बच्चा जानता है कि Economics क्या है, एक मतलब सिद्धांतों का एक पुलिंदा है, अर्थशास्त्र के सिद्धांत है उसमें, और बेसिकली संसाधनों का हम इस्तेमाल कैसे करें, पब्लिक चॉइस को कैसे पूरा करें, लोग अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज कैसे करें एक दिए हुए बजट से, अगर वो उपभोक्ता है तो, और उत्पादक है तो वो अपने फर्म के आउटपुट को मैक्सिमाइज कैसे करें, अपनी कॉस्ट को मिनिमाइज कैसे करें, Economy है तो दिए हुए रिसोर्सेज से वेलफेयर के अधिकतम स्तर तक कैसे जाए, यही Economics है। और उसमें किसी देश, भूगोल वगैरह को ध्यान में नहीं रखा जाता है। एक सिद्धांत होता है, वो सिद्धांत में किसी सब्जेक्टिविटी को नहीं डाला जाता है, वो Economics हो गया। तो इसको ये बताने की क्या जरूरत है कि Economics क्या है, राइट? इसमें तो कई तरह की बातें हो जाएगी। Economics is the science of scarcity, दुर्लभता का विज्ञान है। फिर उसमें कई चीजें बताओ तो बच्चा कंफ्यूज हो जाए। सिंपल है कि Economics हमें ज्ञान देती है, सिद्धांत देती है, यूनिवर्सल नॉलेज देती है। चाहे आप अमेरिका में हो, इंडिया में हो, कहीं पर भी हो, भूतकाल में हो, वर्तमान में हो, भविष्य में हो, जो Economics आप सीखोगे वो देश काल समय से परे होगी और वो सिद्धांत सिखाएगी आपको। और जब उनको आप अप्लाई करते हो किसी एक विशेष भूगोल पर, विशेष लोगों के ऊपर, विशेष टेरिटरी पर, तो उस तरह का Economics हो जाता है। इंडिया पे लागू करोगे Indian Economics हो जाएगा। फिर कहते हैं माइक्रो मैक्रो, दो प्रकार के Economics होते हैं, माइक्रो और मैक्रो होते हैं। वो सब चीज़ें जब मैं पढ़ाऊंगा तो अपने आप ही आपको क्लियर हो जाएगी। जब तक संदर्भ सामने नहीं आएंगे दोस्तों, बिना संदर्भ के अगर हम बात करते हैं तो अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाएगी दोस्तों। और अगर हम संदर्भ के साथ बात करते हैं तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। तो इसके लिए अलग से पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है कि एक माइक्रो Economics होता है और एक मैक्रो Economics होता है। फिर आप ये बताते हो कि माइक्रो Economics में हम एक व्यक्ति को पढ़ते हैं, मतलब एक यूनिट को पढ़ते हैं जो डिसीजन करती है। वो यूनिट उपभोक्ता हो सकता है, उत्पादक हो सकता है, कोई साधन हो सकता है जैसे कि लेबर वगैरह। जब हम एक को पढ़ते बिना किसी का नाम लिए और ये सोच के चलते हैं कि वह एक एक विवेकशील व्यक्ति है या विवेकशील यूनिट है, तो वो किस तरह से डिसीजन करेगी, एक को पढ़ रहे हो आप, तो उसको हम कहते हैं माइक्रो Economics. मैं कहूँ कि एक काऊ है, कोई भी काऊ, वो किस तरह की होती है, उसके क्या कॉमन फीचर्स होते हैं, ये एक तरह की माइक्रो Economics है। मैक्रो Economics में आप पूरे जंगल को पढ़ते हो एक तरह से, और उसमें वो काऊ भी है, काऊ की अंतक्रिया होती है अन्य जानवरों के साथ, वो कैसे रेस्पॉन्स करते हैं, फिर प्रतिक्रिया स्वरूप ये कैसे रेस्पॉन्स करती है, समग्रता में जिसको पढ़ते हो वो मैक्रो Economics है।
तो इस इस चीज़ की बात तो पढ़ाई के दौरान भी हो सकती है। फिर हम कहते हैं कि तीन प्रकार के इकोनॉमिक सिस्टम्स होते हैं, तीन प्रकार की अर्थव्यवस्थाएं होती है, समाजवादी, पूंजीवादी, मिश्रित। ये सब चीज़ें चीज़ें बातचीत के क्रम में ही हो सकती, इनको स्पेशल पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि UPSC वैसे सवाल नहीं कर रही है। जो UPSC सवाल कर रही है हमें उसके हिसाब से आगे बढ़ना चाहिए, हमेशा ये ध्यान रखिए। तो दोस्तों नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट का जब चैप्टर लेते हैं तो ऐसे लगता है इससे पहाड़ गिर रहा है किसी के ऊपर। और सबसे पहले हम लोग जैसे जीडीपी लेते हैं तो हम कहते हैं एक देश की घरेलू सीमा के भीतर एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के बाजार मूल्यों के समग्र योग को जीडीपी कहते हैं। तो एक स्टूडेंट परेशान सा हो जाता है जिसका बैकग्राउंड नहीं रहा, और आमतौर पे जो बच्चे पढ़ते हैं Economics जो भी पढ़ते हैं मैंने देखा है उनमें से बहुत कम लोगों के बैकग्राउंड होते हैं, और जिनके होते हैं उनको भी मैंने देखा है कि वो उतने अच्छे से नहीं पढ़े हुए होते हैं। अब शुरुआत में वो पढ़ रहा है कि एक देश की घरेलू सीमा के भीतर एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं। अब वो कहेगा अंतिम वस्तु क्या होती है, अंतिम वस्तु समझ जाएगा तो अंतिम सेवा को मैं कैसे समझूं, घरेलू सीमा का मतलब क्या है, मतलब वो कई तरह के प्रश्नों में उलझ जाएगा। तो इसलिए लोग क्या करते हैं कि छोड़ो, हमें नेशनल इनकम पहले नहीं पढ़ानी है, पहले बैंकिंग शुरू करते हैं। वो बैंकिंग के चैप्टर उठा लेंगे, मनी बैंकिंग से शुरुआत करेंगे, कहेंगे और रेपो रेट है तो ये लोग ज़्यादा पढ़ते हैं तो यहाँ से शुरू कर दिया। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये शुरुआत गलत है, राइट, लेकिन उतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि दोस्तों <clears throat> रेपो रेट वगैरह किस में आते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी में आते हैं, मौद्रिक नीति के अंतर्गत आते हैं। और वो मौद्रिक नीति का लक्ष्य क्या है ये तो हम जानते ही नहीं है, और बीच में हम रेपो रेट पढ़ना शुरू कर दिए। देश किसी भी देश की जो मौद्रिक नीति होती है उसका लक्ष्य होता है full employment with price stability, पूर्ण रोजगार की स्थिति हो देश में और कीमतें स्थिर रहे। और अगर वो बंद अर्थव्यवस्था है, यानी कि उस अर्थव्यवस्था का बाहर से कोई जुड़ाव नहीं है, तो उसका लक्ष्य होगा price stability, full employment with price stability. और अगर बाहर से जुड़ जाते हो तो एक्सचेंज रेट का एक मतलब बीओपी जो होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट, वो संतुलन में आना चाहिए, थोड़ा डेप्थ हो जाएगा वो। तो दोस्तों फुल एम्प्लॉयमेंट क्या है, जीडीपी क्या है, ये सारी चीजें जब तक आप नहीं पढ़ोगे वो यहाँ पढ़नी पड़ेगी।
और इसमें दोस्तों कीन्स का अर्थशास्त्र एक बहुत इंपॉर्टेंट अर्थशास्त्र है, पूरी की पूरी जिसको मैक्रो Economics बोला जाता है, वो कीन्स के अर्थशास्त्र से ही मतलब उसका निर्माण होता है। आप इस तरह से मान लीजिए, मतलब आज की हिसाब से अगर मैं देखूं तो दोस्तों <clears throat> वो कीनेजियन Economics जो कीन्स का अर्थशास्त्र है वो समझे बगैर मॉनेटरी पॉलिसी को पढ़ना, रेपो रेट को पढ़ना मेरे हिसाब से बिल्कुल भी उचित नहीं है। क्योंकि दोस्तों जो मौद्रिक नीति होती है वो किस पर काम करती है, थोड़ा सा अगर मैं डिस्कस करूं तो दोस्तों जो आप ब्याज दरों में कमी करते हो, रेपो दर कम होता है, जो सेंट्रल बैंक कम करता है रेपो दर, तो वो ये मान के चलता है कि जो बैंक ब्याज दर वसूलते हैं वो भी उसको कम करेंगे। रेपो दर कम करने से उसको ये उम्मीद होती है कि जो कॉमर्शियल बैंक है, जो लोगों को धन उधार देते हैं, वो अपनी ब्याज दर कम करेंगे। तो जो बैंक ब्याज दर लेते हैं उसको बीपीएलआर कहते हैं एक तरह से, तो ये कम होगी। और बीपीएलआर का फुल फॉर्म अगर आप करते हो तो इसको कहते हैं benchmark prime lending rate, benchmark prime lending rate. तो एल का मतलब क्या हुआ, लेंडिंग, लेंडिंग का मतलब क्या हुआ, उधार देना, एक तरह से उधार देना। तो उधार देने की जो उनकी दर है वो कम होगी, आरबीआई ऐसा सोचता है। और जो जब ये कम होगी तो इसके कारण, इसके कारण कीन्स का अर्थशास्त्र कहता है, यहाँ कीन्स का अर्थशास्त्र आएगा, तो कीन्स का अर्थशास्त्र कहता है कि इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, राइट। तो ये कीन्स का अर्थशास्त्र आपको पता होना चाहिए। अभी तो मैं काम चलाऊ लिख रहा हूँ और आपको भी पता होगा, आप भी मोटे ज्ञान से तो आपको मालूम ही होगा कि निवेश बढ़ता है इसकी वजह से। निवेश हम किसको कहते हैं, जैसे हम उत्पादक खर्च करते हैं कोई भी, जैसे अपने बिजनेस के लिए मान लीजिए आप मतलब मैं कैमरा लेके आऊँ, मैं स्मार्ट बोर्ड खरीदूं, ये सब क्या कर रहे हैं, मेरी उत्पादन क्षमता को बढ़ा रहे हैं। तो उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के लिए जो खर्चा होता है उसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं। लेकिन आप इस बात पे ध्यान दें कि वो खर्चा है, उपभोग भी खर्च होता है लेकिन वो उत्पादन क्षमता नहीं बढ़ाता है। निवेश कौन सा खर्चा होता है, जो उत्पादन क्षमता बढ़ाता है, और वो एक खर्चा है। और खर्च क्या होते हैं दोस्तों, आप किसी किताब को छोड़िए, आप ये मत सोचिए जिस चीज़ पर मैं ध्यान बोलना चाह रहा हूँ उस पर आप ध्यान दें, और आपने क्या पढ़ रखा और क्या नहीं पढ़ रखा ये मैं सोच के नहीं चल रहा हूँ इस Demo क्लास में। और पहले तो क्या होता था कि जब हम Demo क्लास लेते थे तो हमारे सामने स्टूडेंट बैठे रहते थे, तो हम हर बच्चे के ऊपर हमारी नज़र रहती थी कि हाँ भाई ये बच्चा जो मैंने ये वर्ड बोला तो कहीं पंखे को तो नहीं देख रहा है, कहीं खिड़की तो नहीं देख रहा है, कहीं घड़ी तो नहीं देख रहा है, कहीं फ़ोन तो नहीं देख रहा है, नज़र रहती है। तो हम लोग समझ जाते हैं कि अरे ये बात जो है थोड़ी ज़्यादा हो गई है, भारी हो गई है। लेकिन या तो अनोनिमस टाइप की गुमनाम जैसे हो गए हैं, या तो स्टूडेंट भी नज़र नहीं आ रहे हैं। फिर एक टीचर को कैसे पढ़ाना चाहिए? ऐसी स्थिति में उसको एक सिद्धांत अपना लेना चाहिए कि जो चीज़ें हैं जैसी होनी चाहिए वैसा ही पढ़ाना चाहिए। यहाँ मैं तो एक तरह से ऑनलाइन वाले केस को बहुत अच्छा मान रहा हूँ एक निगाह, एक हिसाब से। हालांकि ज्ञानार्जन इस तरह से अदृश्य रहने से तो नहीं हो सकता है, ये बात भी सत्य है। लेकिन दोस्तों एक इसमें सबसे बढ़िया चीज़ क्या है, इसमें बढ़िया एक चीज़ ये कि स्टूडेंट नहीं दिख रहा है आपको, उसके गलत भाव आपको नजर नहीं आ रहे हैं। कई बार स्टूडेंट क्या होते हैं कि वो गलत भाव देते हैं जब वो क्लास में बैठते हैं। आपकी क्लास चल रही है, बैग उठाएंगे निकल जाएंगे, कई बार ऐसा भी करते हैं और हर टीचर की क्लास में ऐसा होता है। तो वो टीचर जिस जोश के साथ क्लास ले रहा है वो जोश उसका ढीला पड़ जाता है, वो दुखी हो जाता है अपने मन में कि कोई गलत कर दिया क्या मैंने, मैं तो अपनी पूरी एनर्जी के साथ काम कर रहा हूँ, ये बच्चा क्यों चला गया, और वो मायूस हो जाता है। ये चीज़ें अब नहीं है। अब तो ये है कि आंख बंद करके आप अपने मन में विचारते हो कि क्या होना चाहिए, क्या सही है, क्या बच्चों को दिया जाना चाहिए, और उसके हिसाब से पढ़ाते हैं। तो अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों मैं आपका फेस तो खैर नहीं देख पा रहा हूँ, बट मित्रों आप मेरी बात पर फिर भी ध्यान दे सकते हो कि निवेश एक उत्पादक खर्च है, उत्पादक खर्च है, उत्पादक खर्च है। मैं तीन बार बोला मतलब उत्पादक खर्च है, तो ये खर्चा है दोस्तों। और जो खर्च होते हैं वो क्या करते हैं, मांग को बढ़ा देते हैं, डिमांड बढ़ा देते हैं। तो निवेश जब बढ़ेगा दोस्तों तो अर्थव्यवस्था में एक शब्द होता है जो केन्स इस्तेमाल करते हैं, वो समग्र मांग, वो बढ़ जाती है। अब ऐसे पढ़ने में क्या है, तो Economics दोस्तों कई लोग पढ़ा रहे हैं, कई लोग पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, पढ़ पढ़ के भी पढ़ा रहे हैं, और करंट को आधार बना के ज़्यादा चल रहा है। तो करंट तो ठीक है, सबको कराना चाहिए, मैं भी करवाता हूँ, सब लोग जानते हैं मेरे बारे में भी कि सर अपडेटेड रहते हैं बहुत। लेकिन थ्योरी, थ्योरी कहाँ से आएगी? और हर बार UPSC की PT में थ्योरेटिकल प्रश्न भी पूछे जाते हैं। जो सवाल पूछा गया कि एक व्यक्ति एक लाख रुपए अपने बैंक अकाउंट से निकाल लेता है तो मनी सप्लाई पे इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, ये सवाल मतलब अपने आप में थ्योरेटिकली कर पाना, उत्तर इसका ठीक से दे पाना बड़ा मुश्किल है दोस्तों।
और एक आप तो UPSC छोड़ दीजिए, आरएएस जो राजस्थान में होता है, एक साल या दो साल पहले एक सवाल आया था, बड़ा अच्छा लगा था मुझे, वहाँ के किसी एक इंस्टीट्यूट ने जो बहुत फेमस है, उसका नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा, उन्होंने स्पेशली एक, एक सवाल के लिए मेरे को कॉल किया कि सर इस सवाल का उत्तर आप दे दो और हम पर, परेशान हैं इस सवाल के लिए। और मैंने कहा आपके यहाँ तो दिल्ली से फैकल्टी जाते हैं पढ़ाने के लिए, तो उनसे करवा लो आप। कि बोले वो सवाल में थोड़ी दिक्कत हो रही है। और सवाल क्या था कि कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, मैं आ रहा हूँ इसके ऊपर, लेकिन आपको कुछ बात बताना चाह रहा हूँ। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन एक होता है, सब लोग नाम तो सुने ही होंगे, कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। एक होता है डिमांड पुल, एक होता है cost push inflation. Cost push inflation को कैसे पता लगाते हैं या निम्न में से क्या चीज कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन को दिखाती है, ऐसा करके एक प्रश्न आया था। और उस प्रश्न में एक विकल्प था aggregate supply curve leftward shift होता है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट होता हो, ये उसका सही उत्तर था। अब दोस्तों यहाँ एग्रीगेट सप्लाई कर्व कैसे बनता है ये आपको पता होना चाहिए। वो लेफ्ट वर्ड यानी बाईं तरफ शिफ्ट होता है तो उसका क्या मतलब होता है ये आपको पता होना चाहिए। और सर हम तो छोड़ देंगे अगर ऐसा प्रश्न आया तो, ये जो अप्रोच है ये अप्रोच तो और भी घातक है, क्या क्या छोड़ देंगे आप। और एक दो तीन प्रश्नों पर आप मान लीजिए मैं ऐसे समझूं कि 54 आइटम्स पर मेरिट गया, मतलब कि जिन्होंने 54 आइटम सही किए वो पास हुए मेंस में, मतलब PT में, आपके 53 आइटम सही हुए, एक रह गया जिसकी वजह से आप क्लियर नहीं हुए, और वो एक ऐसा ही कोई थ्योरेटिकल प्रश्न था वो आप नहीं कर पाए, ऐसे दो चार और नहीं कर पाए, वो छूट गए आपके। तो दोस्तों क्या महत्व है आपके 53 आइटम सही करने का? महत्व जीरो हो जाता है क्योंकि आप क्वालिफाई नहीं कर पाए। तो परीक्षा को देना बिना समझे ये बहुत बड़ी मजाक है अपने स्वयं के साथ, अपने माता-पिता के साथ, अपने मिलने वालों के साथ। क्योंकि जब हम तैयारी करते हैं, जब हम पब्लिकली अनाउंस करते हैं कि मैं इस चीज़ की तैयारी कर रहा हूँ, तो हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा बड़ी हो जाती है दोस्तों। फिर वो लोग हमसे उम्मीद लगाते हैं और वो उम्मीद फिर टूटती है तो बहुत ही गलत हो जाता है। और मैं ये नहीं कह, कह रहा हूँ कि हम गलत है आप गलत हो, बट आपकी अप्रोच, दृष्टिकोण और समझने की जो चीज़ है उसमें कमी रह जाती है। तो दोस्तों ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं, गुणक के प्रश्न आते हैं, मल्टीप्लायर के गुणक आते हैं, यानी कि मतलब ये क्या कहते हैं 2019 के PT पेपर में आई थिंक ये पूछा गया कि लोगों में बैंक हैबिट बढ़ जाए तो मनी मल्टीप्लायर पर इसका क्या असर पड़ेगा।
मनी मल्टीप्लायर में पढ़ाता रहा हूँ ऑप्शनल में, और ये ऑप्शनल के टॉपिक्स हैं। और जब मैं भी क्लास लेता हूँ तो डरता हूँ कि मल्टीप्लायर जीएस के बच्चों को कैसे पढ़ाएं, दिक्कत होती है क्योंकि बच्चे भी उतने हाई लेवल पर नहीं जाना चाहते हैं। लेकिन इसका परिणाम क्या होगा, टीचर भी हाई लेवल पे नहीं जाना चाहता है, स्टूडेंट भी चाहते हैं कि एंटरटेनमेंट हो क्लास में और मजाक करे और चिल्ला चिल्ला कर कोई बोले और ज़्यादा एक्शन करे तो वो वही टीचर उन लोगों को पसंद है। तो दोस्तों फिर सफलता तो मिलेगी नहीं दोस्तों किसी भी कीमत पर। खैर, तो आप आइए इधर, इन्वेस्टमेंट, समग्र मांग, और केन्स कहते हैं कि मांग बढ़ती है तो जीडीपी बढ़ेगा, देश का जीडीपी बढ़ेगा। तो ये रेपो दर को बिना जीडीपी को पढ़े पहले ही पढ़ लिया, और वो एक सूत्र देते हैं, वो सूत्र आपको पता नहीं है तो रेपो दर को फिट कहाँ से करोगे आप। केन्स एक सूत्र देते हैं वो समग्र मांग का, समग्र मांग को एडी कहते हैं, aggregate demand is equal to C plus I plus G plus X minus M. ये आई ये यहाँ पर है, ये ये इन्वेस्टमेंट। अब ये जो घटक है इसमें ये आई बढ़ जाता है तो ये बढ़ जाता है, ये बढ़ने से जीडीपी बढ़ जाता है, जीडीपी बढ़ेगा एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, इस तरह से दोस्तों ये चलता है। और ये मैक्रो Economics बन गई। एक को छेड़ा, कितने सारे लोग छिड़ गए, तो ऐसे आपको ज्यादा समझ में आएगा कि ओ ये है क्या मैक्रो Economics. अब ऐसे टीचर बता रहा माइक्रो होता है, एक होता है, एक का अध्ययन करते हैं तो ये माइक्रो है, टोटल का करते हैं तो वो समझ रहा है कि टोटल का मतलब क्या है। अब यहाँ आप देखिए, एक रेपो दर को छेड़ा, फिर बीपीएलआर पर असर पड़ा, बीपीएलआर के कारण इन्वेस्टमेंट पे पड़ा, इन्वेस्टमेंट के कारण मांग पे पड़ा, मांग के कारण जीडीपी पर पड़ा, जीडीपी से एम्प्लॉयमेंट पे पड़ा, और फिर जीडीपी बढ़ेगा तो दोस्तों लोगों की आय बढ़ेगी, आय बढ़ेगी तो उनका उपभोग बढ़ेगा, फिर मांग बढ़ेगी। इसको कहते हैं समग्र, समग्रता हो गई है सारी अंतक्रिया परिणामों के प्रभावों के साथ जो अर्थशास्त्र में पढ़ाई की जाती है उसको हम कहते हैं मैक्रो Economics. तो ये पूरे की पूरी Economy को टच कर रहा है, ये उपभोग है, ये निवेश है, ये सरकार है, ये बाहर का निर्यात है, वो आयात है। तो पूरी Economy को लिया ही नहीं, पहले रेपो दर कहाँ से आप पढ़ लोगे। समस्या ये है दोस्तों। तो क्या है कि हम यहां से शुरुआत करेंगे, हम लोकप्रियता को नहीं देखेंगे कि मतलब बच्चों को अच्छा क्या लगेगा, ये नहीं देखना है, बच्चे के लिए अच्छा क्या है ये देखना है।
जिससे हम गवर्नेंस है तो गवर्नेंस ऑन द पीपल नहीं है, governance is for the people, so teaching is for the students welfare. वही एक आइडियोलॉजी रखकर आप चलोगे तो ठीक है, और नहीं तो रोचकता के हिसाब से हम चलेंगे तो फिर रोचकता ही रह जाएगी और कुछ नहीं बचेगा हमारे पास। तो नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट से ये क्लास जो है <clears throat> हम लोग शुरू करेंगे। और दोस्तों इसमें कई सारी बातें आएगी और थोड़ा-थोड़ा एक दो क्लास में हो सकता है थोड़ी मुश्किल आए, लेकिन फिर बहुत रोचक होने लगेगा। और मेरा दावा है दोस्तों कि जब आप पूरा पढ़ लोगे तो आप अखबार में आमतौर पे बच्चे कहते हैं कि हमें Economics को पढ़ने में बड़ी मतलब परहेज सा होता है, हमें पढ़ने में मज़ा नहीं आता, हमें उस वाले न्यूज़ को हम छोड़ देते हैं। और मेरे पुराने बच्चे जितने भी रहे हैं वो हमेशा ये कहते हैं कि सर आपसे पढ़ने के बाद हम सबसे पहले Economics ही पढ़ते हैं, वही हमें सबसे बढ़िया लगता है, राइट। तो दोस्तों इस तरह से क्या है कि यहाँ से हम शुरुआत करेंगे और फिर ये ख़त्म होने के बाद पब्लिक फाइनेंस लेंगे। इसी सीक्वेंस में हमारी क्लास चलेगी। चाहूँ तो मैं गरीबी से भी क्लास को शुरू कर सकता हूँ, तो मेंस वगैरह की क्लासेस में सरल टॉपिक से लेता हूँ आमतौर पर, लेकिन यहाँ मैं इसे शुरू नहीं करना चाहता हूँ और न मैं करता हूँ कभी। जितने भी मेरे पुराने बच्चे सब जानते हैं कि नेशनल इनकम और प्रोडक्ट से ही सर क्लास को शुरू करते हैं। और इसमें कई सारे चीज़ें हैं दोस्तों, वो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। कई चीज़ें मैं इसमें बताने वाला हूँ, थोड़ा लंबा चैप्टर है ये। कीनेजियन Economics तो मैंने आपके सामने रखा ही दोस्तों कि कीन्स का अर्थशास्त्र क्या है, इसमें पूरा का पूरा मॉनेटरी फिस्कल पॉलिसी और जो हमारे देश में भी मंदी का माहौल चल रहा है, हम रिसेशन में चल रहे हैं, ये तो आपको पता ही होगा। और सात जनवरी को जो डेटा रिलीज हुए हैं उसमें 2020-21 में हमारी growth rate minus seven point seven percent रहने का अनुमान है। तो उन्नीस सौ बावन के बाद में सर्वाधिक जो हमारी ग्रोथ रेट माइनस में रहने वाली है वो 2020-21 में रहने वाली है। तो वो चीज़ों को पढ़ने के लिए जो अनुमान पढ़ दिए जाते हैं उसमें हमें सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी कि आप जीडीपी को एक्सपेंडिचर मेथड से कैसे निकालते हो, इनकम मेथड कैसे होती है, वैल्यू एडिशन मेथड कैसे होता है, और राष्ट्रीय आय की नई विधि क्या है, जो अभी तक 2015 में हमने राष्ट्रीय आय की नई विधि को लागू किया था, लेकिन अभी तक उस पर कोई सवाल नहीं पूछा गया। तो अब मुझे लगता है कि हो सकता है वो पूछे। और उसमें हम जो लोग जीडीपी निकालते हैं तो वो इस तरह से निकालते हैं, sigma GVA at basic prices और ये करने के बाद इसमें हम नेट टैक्सेस ऑन प्रोडक्ट्स को जोड़ देते हैं प्लस करके, नेट टैक्सेस ऑन प्रोडक्ट्स, तो सिग्मा जीवीए। तो हम देखेंगे जीवीए कैसे निकलता है, ये नया मेथड है हमारे देश का, तो ये पढ़ना पड़ेगा आपको और शुरुआत में ही पढ़ाऊंगा आपको, मतलब राष्ट्रीय आय का चैप्टर पूरा हो जाएगा कि भाई आज ये खत्म हो गया तो अगली क्लास, नेक्स्ट अगली, मतलब यूँ कह सकते हो जो लास्ट की क्लास है उसको मैं नई मेथड को लेकर आपको पढ़ाऊंगा। और इसमें market prices, basic prices, factor cost, producer prices, ये सब में क्या डिफरेंस है, कैसे ये निकलता है। और आपने देखा होगा अखबारों में पढ़ते हो कि जीवीए इतने से बढ़ा और जीडीपी इतने से बढ़ा। तो ये जो नई चीज़ें हैं इनको देखना जरूरी है, कीनेजियन Economics को देखना जरूरी है, वो हम लोग उसमें पढ़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों जैसे ग्रोथ और डेवलपमेंट में क्या डिफरेंस है, ग्रोथ वर्सेस डेवलपमेंट, उसमें क्या अंतर है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखेंगे, एचडीआई। इसके अलावा दोस्तों हम कई और चीज़ें पर्यावरण से रिलेटेड कई सारी चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊंगा, जैसे कि कार्बन क्रेडिट हम लोग पढ़ेंगे, और दोस्तों एनवायरमेंटल कुजनेट्स के हम पढ़ेंगे, ग्रीन जीडीपी जीएनपी हम लोग देखेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट हम लोग लेंगे, राइट। ऐसे ही कई तरह की जो कैपिटल को लेकर सवाल आते हैं, जैसे कई बार पूछ लेते हैं सोशल कैपिटल, ऐसे पूछ लेते हैं ह्यूमन कैपिटल, ऐसे फिजिकल कैपिटल, इससे इनसे जुड़ा हुआ एक टर्म होता है आई कोर, 2018 की PT में आया था, मेंस में भी इनके रिलेशंस हैं। तो ये सारी चीज़ें ये टॉपिक में पढ़ेंगे हम, जीडीपी जीएनपी वाले टॉपिक में, जो नेशनल इनकम एंड प्रोडक्ट वाला टॉपिक है दोस्तों ये, राइट। इसके बाद दोस्तों हम पब्लिक फाइनेंस में आएंगे और ये एरिया भी बहुत सिग्निफिकेंट होता जा रहा है और इसमें टैक्सेस को लेकर कई बार सवाल आते हैं, जैसे गूगल टैक्स पर एक बार सवाल पूछा गया, ऐसे ही अभी डिजिटल सर्विसेज टैक्स के ऊपर बहुत चर्चा चल रही है और ये गूगल टैक्स से कनेक्ट होता है दोस्तों, ये भी ध्यान रखिए। और बहुत अच्छा मेरे को याद आया ये जो डिजिटल सर्विसेज टैक्स वाला टॉपिक चल रहा है अभी, जैसे अभी एक रिपोर्ट जो आई थी अमेरिकन सरकार के द्वारा जो निकाली गई थी यूएसटीआर के द्वारा, उसमें भारत को दोषी ठहराया गया है कि भारत गलत ढंग से डिजिटल सर्विसेज टैक्स लगा रहा है। और भारत ने 2016-17 के बजट में ये गूगल टैक्स, जिसको आपने पढ़ा होगा अखबारों में, इक्विवलाइजेशन लेवी भी कहते हैं, ये आ, इस पर सवाल किया था UPSC ने। तो ये सब अभी चर्चा में है। एंजल टैक्स जो स्टार्टअप्स पे लगा करता था उसको सरकार ने हटाया था, मतलब एक साल हो गया उसको हटाए हुए, उस पर सवाल आ सकता है। और कई बार सवाल एक दो साल के बाद ही पूछे जाते हैं, तुरंत नहीं पूछे जाते हैं। हम सोचते हैं कि ये गया टॉपिक और हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। गूगल टैक्स 2016-17 में इम्प्लीमेंट हुआ था और सवाल UPSC ने 2018 में पूछा था। तो आप देख लीजिए कि पढ़ाई हमें किस तरह से करनी है। और जो दोस्तों पब्लिक फाइनेंस के अंदर हमारे यहाँ पर जो सरकार की इनकम है वो आपको समझनी पड़ेगी, जो इनकम को रिसीट्स कहते हैं, तो राजस्व प्रकार के जो रिसीट्स होते हैं उनकी परिभाषा क्या है, उनके एग्जाम्पल क्या है, पूंजीगत प्रकार के रिसीट्स क्या हैं, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, और अकाउंट्स बनते हैं, रेवेन्यू अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। तो आप पुराने पेपर देखेंगे तो उन्होंने आइटम्स पूछे हुए हैं, तीन चार आइटम दे दिए, आपसे पूछ रहे हैं कि <coughs> उपयुक्त में उपर्युक्त में से कौन से आइटम कैपिटल अकाउंट में आते हैं या फिर रेवेन्यू अकाउंट में आते हैं। खर्चों के प्रकार होते हैं, प्लान नॉन प्लान, वो तो ख़त्म हो गया, वो डिवीज़न अभी इंडिया में नहीं है। 2017-18 के बजट से हमने प्लान नॉन प्लान का जो वर्गीकरण है खर्च का वो ख़त्म कर दिया, लेकिन उसकी जगह हम लेके आए स्कीम और नॉन स्कीम खर्चों का वर्गीकरण। उस पर अभी सवाल नहीं पूछा, सत्रह अठारह से लागू हुआ है वो, तो सत्रह अठारह निकल गया, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस और बीस इक्कीस। अब तो UPSC पूछेगा इसे, ऐसा मुझे लगता है। और नहीं पूछे तो भी क्या, हमें तो तैयारी करनी है पुराने पेपर्स को ध्यान में रखकर, क्योंकि एक दो बार ये पूछ चुका है UPSC कि कौन से नॉन प्लान एक्सपेंडिचर इंडिया में होते हैं। अब नॉन प्लान की जगह नॉन स्कीम एक्सपेंडिचर की वर्गीकरण स्टार्ट हो गई है, तो वो सब आपको देखना पड़ेगा। और फिर दोस्तों क्या है कि जैसे डिसइन्वेस्टमेंट वगैरह जो सरकार कर रही है भारत में, और अब लक्ष्य उसके पूरे नहीं हो पा रहे हैं, आप न्यूज़पेपर में पढ़ रहे होंगे, तो पूंजीगत प्राप्तियों में डिसइन्वेस्टमेंट एक बड़ा सोर्स है भारत सरकार का। तो डिसइन्वेस्टमेंट क्या है, उसकी विधियां क्या है, और 2019-20 के इकोनॉमिक सर्वे में यूके मॉडल दिया गया था डिसइन्वेस्टमेंट का, सिंगापुर मॉडल्स की बात भी हुई है। भारत में डिसइन्वेस्टमेंट कौन सी विधियों से होता है, जैसे एक आईपीओ मेथड होता है, एक एफपीओ मेथड होता है, एक ऑफर फॉर सेल मेथड होता है, एक ईटीएफ के जरिए भी सरकार डिसइन्वेस्टमेंट करती है, खासतौर से माइनॉरिटी सेल। स्ट्रेटेजिक सेल क्या है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी दोस्तों, मतलब बहुत कुछ है। और कई होल आपने छोड़ा, मतलब जैसे पब्लिक फाइनेंस आप तैयार कर रहे हो, एक दो टॉपिक छोड़ दिए और वहीं से सवाल आ गया, तो ऐसे तैयारी नहीं होती। या तो आप करो नहीं करो तो उसको पूरी तरह से करो। जीएस मतलब ये तो मैंने खर्चों के बारे में बातचीत की, इनकम के बारे में बातचीत की आप लोगों से। ऐसे फिर खर्च और इनकम की बातचीत हो जाएगी तो घाटों की बात होगी, जाहिर सी बात है सीक्वेंस के हिसाब से अगर आप चलते हो तो। राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा क्या है और प्रभावी राजस्व घाटा क्या है, प्राथमिक घाटा क्या है, इस तरह के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हमें देखना पड़ेगा। और बजट घाटे के कॉन्सेप्ट और राजकोषीय घाटे के कॉन्सेप्ट में क्या अंतर है, क्या हम विकास के लिए घाटे लगा सकते हैं भारत में, और ये मेंस से भी जुड़ जाता है ये वाला टॉपिक। आई थिंक 19 के मेंस में आया था कि उदारीकरण के बाद में भारत में सार्वजनिक खर्च का प्रबंधन करना अधिक चुनौतीपूर्ण हो गया है। सार्वजनिक खर्च का प्रबंधन करना, मैनेजमेंट करना चुनौतीपूर्ण हो गया उदारीकरण के बाद में। तो उदारीकरण और सार्वजनिक खर्च का प्रबंधन आपस में किस तरह से जुड़े हुए हैं, ये समझ आपको होनी चाहिए। क्राउडिंग आउट आपने एक शब्द सुना होगा, निजी निवेश का निष्क्रमण कहते हैं जिसे, उससे ये लिंक बनेगा इस इस सवाल को सोल्व करने का। तो दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे कि क्या-क्या चीज़ें, और फिर जीएसटी का पूरा इसमें आपको देखना पड़ेगा पब्लिक फाइनेंस में कि जीएसटी की संरचना हमारे देश में क्या है, इसको क्यों हम डेस्टिनेशन बेस्ड कहते हैं, क्यों हमें हम इसे कंजप्शन बेस्ड कहते हैं, किस प्रकार से डुअल जीएसटी है। अगर हम ये कहते हैं कि कुछ वस्तुएं जीएसटी एग्जाम्प्ट है तो उसका क्या मतलब है, पूछ सकता है UPSC. और कुछ वस्तुएं जीरो परसेंट जीएसटी में आ रहा है तो इसका क्या मतलब है। एक आप कहते हो जीएसटी एग्जाम्प्ट, एक कहते हो जीरो परसेंट जीएसटी। जब आप बोलते हो जीरो परसेंट जीएसटी बोले तो जीएसटी है उस पर, यही मतलब निकला, लेकिन जीरो परसेंट। और जब हम कहते हैं जीएसटी एग्जाम्प्ट तो जीएसटी नहीं लगता उन वस्तुओं पर, तो इनमें क्या फर्क है, राइट। इस तरह की बातें दोस्तों, तो ये सब पढ़ना पड़ेगा। फाइनेंस कमीशन आपको पढ़ना पड़ेगा। हमारे देश में टैक्स जीडीपी रेशियो क्या है, राइट, इस तरह से टैक्स एक्सपेंडिचर किसको कहते हैं, कई बातें हैं दोस्तों, अब उतना विस्तार में Demo क्लास में नहीं ले सकता। फिर दोस्तों क्या है कि टॉपिक्स के आपस में इंटीग्रेशन भी होते हैं। नेशनल इनकम पब्लिक फाइनेंस से जुड़ता है, पब्लिक फाइनेंस नेशनल इनकम से जुड़ता है, आपस में इनकी कनेक्टिविटी है। अगर आज हमारे देश में जीडीपी में रिसेशन आ रहा है एक तरह से, तो रिसेशन आ रहा है, जीडीपी नीचे जा रहा है, तो सरकार के कर संग्रहण पर भी इसका प्रभाव परिलक्षित होगा। क्योंकि अगर देश में जीडीपी कम है, लोगों की इनकम कम है, ट्रांजैक्शन कम है, तो सरकार की रेवेन्यू पर उसका इम्पेक्ट आना ही आना है। तो आपस में ये जुड़ जाते हैं आपस में। और सरकार की रेवेन्यू कम होगी तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर अन्य चीज़ों पर उतना खर्च नहीं कर पाएगी, तो फिर जीडीपी इम्पैक्ट होगा। इस तरह से दोस्तों आप इन चीज़ों को लिंक कर सकते हैं, आपस में लिंकेज को भी आप ध्यान में रखें। मनी एंड बैंकिंग, और इसमें तो इतने सारी चीज़ें हो गई है मनी एंड बैंकिंग में हमारे देश में, खास तौर से जो ट्रेडिशनल मनी एंड बैंकिंग है वो तो आपको पढ़नी पढ़नी है, राइट। वो तो ध्यान में रखनी रखनी है कि मुद्रा क्या है, मुद्रा का अर्थ क्या होता है, मुद्रा और करेंसी का क्या मतलब है, मतलब डिफरेंस क्या है। कई लोग करेंसी को ही मुद्रा समझते हैं, तो इनका अर्थ डिफरेंस मैं बताऊंगा अपनी क्लास में कि करेंसी और मनी में क्या अंतर है। और ये legal tender, limited legal tender, unlimited legal tender, M zero, M one, M two, M three, M four, ये सब बहुत ही बहुत ही पारंपरिक प्रकार की बैंकिंग है जिसको कोई भी कर सकता है। वो तो आपको पढ़नी पढ़नी है। लेकिन कई नई चीजें आ गई जो रिजर्व बैंक ने पिछले दिनों की है, उन पे आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है। जैसे दोस्तों ओपन मार्केट ऑपरेशन एक ट्रेडिशनल टूल है मनी सप्लाई को कम ज्यादा करने का, एक निहायत पारंपरिक टूल है ओपन मार्केट ऑपरेशन। लेकिन उसी पैटर्न पर आरबीआई ने नए नए टूल्स शुरू किए, जो मतलब आप देखेंगे, जैसे आप कुछ एक के नाम में लिख रहा हूं, जैसे आपने फॉरेक्स स्वैप का नाम सुना होगा, तो ये ये पढ़ने पड़ेंगे आपको। फॉरेक्स स्वैप ट्रेडिशनल तो अपनी जगह है, नई चीजें जो आ गई, तो फॉरेक्स स्वैप जैसे उसने शुरू किया, ऐसे उसने एल टी आर ओ शुरू किया, ऐसे उसने T L T R O शुरू किया, ऐसे उसने एक ऑपरेशन ट्विस्ट शुरू किया। ये जो नई नई चीजें उसने इम्प्लीमेंट करी, ये सब चीज़ों को आपको कैच करना है, क्यों करी, इसके मतलब फंक्शन का तरीका क्या है, कैसे ये काम करता है। और इनमें थोड़ी हाई फाई Economics भी आएगी। जैसे आपने पढ़ा होगा कि बॉन्ड की कीमतों में और मार्केट की ब्याज दर के बीच में उल्टा संबंध होता है, ये पढ़ना पड़ेगा। ऑपरेशन ट्विस्ट आपको समझ में नहीं आएगा अन्यथा। एक यील्ड रेट होता है, तो कूपन रेट और यील्ड रेट में क्या डिफरेंस है, और ऑपरेशन ट्विस्ट के तहत आरबीआई ने यील्ड रेट पर इम्पैक्ट किया था। लॉन्ग टर्म यील्ड रेट्स को इसने नीचे करने की कोशिश की और शॉर्ट टर्म यील्ड रेट्स को इसने बढ़ाने की कोशिश की। और आमतौर पर Economics की थ्योरी कहती है कि लॉन्ग टर्म के जो यील्ड्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं शॉर्ट टर्म की तुलना में, लेकिन शॉर्ट टर्म को ऊंचा कर दिया और लॉन्ग टर्म को नीचा कर दिया, इसको ट्विस्टिंग कहेंगे एक तरह से। क्यों इसने ट्विस्टिंग करी, कैसे करी, ये आपको देखना होगा। इसमें एनबीएफसी सेक्टर जो पूरा का पूरा है हमारे देश में, non banking financial company sector, ये आपको अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। एनबीएफसी पर आ, उस तरह से सवाल अभी नहीं आए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अब जो PT आने वाला है इसमें बहुत अच्छे से एनबीएफसी के ऊपर सवाल करेंगे। एनबीएफसी के टाइप्स क्या होते हैं, नए टाइप्स जो आरबीआई ने शुरू किए वो कौन से हैं, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स की पॉलिसी क्या है रिजर्व बैंक की, तो वो आपको देखना पड़ेगा इसमें। और बैंकिंग पेमेंट सिस्टम्स जितने भी हैं, चाहे वो आरटीजीएस हो, नेफ्ट हो, एईपीएस हो, चाहे वो यूपीआई हो, ये सारों को थोड़ा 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 संक्षिप्त में आपको देखना पड़ेगा, इनकी फंक्शनिंग किस तरह से होती है। और वर्चुअल करेंसीज, जैसे कि आजकल बिटकॉइन बड़ा धूम मचाए हुए हैं मार्केट में, उसका रेट मतलब उत्तरोत्तर बढ़ता जा रहा है, बीच में मतलब वो डाउन हो गया था। सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट भी हमारे देश में आया हुआ था, हालांकि उसको समय हो गया। हमारे देश में बिटकॉइन को आरबीआई इलीगल मानता है, वर्चुअल करेंसीज में ट्रेड को गलत मानता है, उसको पोंजी स्कीम की आ, का दर्जा देता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट में कहा कि आप उसको गलत नहीं मान सकते। तो वो सारी चीज़ें और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और डिसेंट्रलाइज्ड लेजर टेक्निक, ये सारी चीज़ें जो वर्चुअल करेंसी से जुड़ी हुई है उनको देखना पड़ेगा। और सोशल बैंकिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जैसे कि माइक्रो फाइनेंस। और मुझे याद आया कि अभी जो जीएस का पेपर हुआ जीएस सेकंड, और जब मैं ये क्लास ले रहा हूँ तो जीएस थ्री भी हो चुका होगा दोस्तों, लेकिन वो मैं देख नहीं पाया, अभी मेरे सामने को वो पेपर नहीं आया। लेकिन जीएस सेकंड पेपर मैंने कल देखा था, आज जीएस थ्री का देख लूँगा मैं, Economics में क्या आता है वो मैं देखता हूँ। उसमें micro finance self help group की भूमिकाओं के बारे में मूल्यांकन पूछा गया है। पॉलिटी के पेपर में ये सवाल आ रहे हैं दोस्तों। तो अब जो लोग पॉलिटी पढ़ाते हैं उनको देखना पड़ेगा कि Economics भी उनको कैसे करनी है या वो टॉपिक्स वो छोड़ दें, मतलब इस तरह का कुछ होगा, क्योंकि Economics में वो ज़्यादा एंट्री ले रहा है अभी। तो मैं आपको सोशल बैंकिंग में ये micro finance, self help groups और बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट मॉडल, प्रधानमंत्री जनधन योजना, स्वाभिमान योजना वगैरह और इस तरह की सारी चीज़ें जो सोशल बैंकिंग से जुड़ी हुई है, payment bank, small financial banks, ये सारी चीज़ें दोस्तों हम लोग कवर करेंगे, कुछ भी मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ। जो आपकी परीक्षा के लिए है वो इस क्लास में आना उसका तय है दोस्तों। और हम लोग किसान की तरह हम खेती करते हैं, बीज बोते हैं, इस उम्मीद के साथ कि भाई अच्छी खेती होगी। बाकी आप लोग जानते हो दोस्तों कि ये UPSC है, इसको 100% अनुमान लगाना बहुत ही मुश्किल कार्य है। एक कोशिश है दोस्तों, लोग कई बार एक्सपेक्ट भी करते हैं कि सर के नोट से सवाल आते हैं आते हैं आते हैं, बहुत एक्सपेक्ट करते हैं, इससे मेरा भार और बढ़ जाता है दोस्तों, और फिर नहीं आ पाते हूँ बाय द वे तो मुझे अच्छा नहीं लगता, जबकि मेरी कोशिश बहुत अच्छी रहती है और कभी कम कभी ज़्यादा ये होता रहता है दोस्तों। लेकिन हाँ, आपको जो आदमी अपडेट रहेगा वो अच्छा करेगा दोस्तों हमेशा, ठीक है। कई बातें हैं, अब मैं एक एक को कहाँ तक बोल पाऊँगा और याद कर पाऊँगा, जब टॉपिक चलेगा तो आपके सामने सब चीज़ें अपने आप आ जाएगी। जो फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, वित्त बाजार दोस्तों, ये वित्त बाजार दो प्रकार के होते हैं, एक मुद्रा बाजार होता है, एक पूंजी बाजार होता है। और बहुत शुरू से मैं इनको पढ़ा रहा हूँ इस उम्मीद के साथ कि UPSC पूछेगा पूछेगा, और नहीं पूछे तो भी बच्चे को तो पता होना चाहिए। और इस बार के पेपर में 2020 के जो पेपर में जिसने उन चीज़ों को ठीक से नहीं पढ़ा जो मैंने पढ़ाया, तो उनका पेपर ठीक नहीं हुआ होगा ज़रूरी, क्योंकि कई चीज़ें उनमें आ गई। जो मुद्रा बाजार होता है दोस्तों या मनी मार्केट होता है, उसमें एक साल तक के धन का लेन देन किया जाता है। और जो पूंजी बाजार होता है कैपिटल मार्केट, उसमें एक साल से अधिक के धन का लेन देन होता है। और बेसिकली उसमें स्टॉक मार्केट वगैरह को पढ़ते हैं, बॉन्ड मार्केट को पढ़ते हैं, बॉन्ड के टाइप्स को पढ़ते हैं। और वैसे मैं अपनी क्लास में आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, इक्विटी क्या होती है, डिबेंचर क्या होता है, बॉन्ड क्या होता है, और इक्विटी कैसे लाई जाती है, और भारत में कौन-कौन से तरीके हैं, ये सारी चीज़ें, म्यूचुअल फंड वगैरह, कमोडिटी मार्केट्स जो वस्तुओं के बाजार हैं वो कौन-कौन से हैं, उनका नियमन कौन करता है, और जो शेयर सूचकांक होते हैं अलग-अलग, सेंसेक्स, निफ्टी वगैरह, ग्रीनएक्स, सरिया 50, ये कैसे बनते हैं और ये क्यों ऊपर नीचे होते हैं, और इन पे भी सवाल रहते हैं, उनको बताऊंगा मैं अपनी क्लास में, और अच्छे से पढ़ेंगे। लेकिन इनको उतना ही पढ़ेंगे जितना हमारी क्लास के हिसाब से। हमें कॉमर्स नहीं पढ़ना है दोस्तों, कॉमर्स नहीं है आपके सिलेबस में, और आपके सिलेबस में Economics वो भी क्या है, Indian Economics. तो आपको मज़ा तो आता है अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ने में, और हम ज़्यादा आगे भी निकल जाते हैं कई बार, लेकिन वो घातक है। तो इसलिए हमें ये ध्यान रखना है कि परीक्षा के हिसाब से हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंट है वो हमें देखना है दोस्तों, राइट। तो इसके बाद फिर फॉरेन सेक्टर, मतलब लगभग ये लास्ट में आ गया फॉरेन सेक्टर। ये सब चीज़ों की आपको जानकारी होगी तब आप इसको पढ़ सकते हो, फॉरेन सेक्टर का, विदेशी क्षेत्र। और इसमें हम पढ़ेंगे भुगतान संतुलन खाता, बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट जो एक होता है, वहाँ से शुरुआत करेंगे उसकी। और उसमें चालू खाता, पूंजी खाता, ऑफिशियल रिजर्व अकाउंट। आमतौर पे आप दो खाते पढ़ते हो, मेरी क्लास में हम तीन खाते पढ़ेंगे और मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इस बार के PT में एक सवाल था कि भारत कोई अगले बड़े वित्तीय संकट से के अंदर नहीं फंसे, इसके लिए कौन सी नीतियाँ उसको ध्यान में रखनी चाहिए या किन नीतियों को लागू करना चाहिए, ऐसा करके एक प्रश्न था। तो मैं आपको निरंतर कह रहा हूँ कि आप उस डिस्कशन को सुने। तो उसमें ही वो balance of capital account convertibility एक शब्द आया हुआ था ऑप्शंस के अंदर, वो सब चीज़ें हम देखेंगे दोस्तों। तो चालू खाता, पूंजी खाता, ऑफिशियल रिजर्व खाता, फिर वो खातों में किन किन चीज़ों की एंट्री होती है वो पढ़ेंगे। विदेशी मुद्रा भंडार, उनमें कौन से घटक होते हैं, विनिमय दरों के प्रकार कौन कौन से हैं, अवमूल्यन किसे कहते हैं, डेप्रिसिएशन किसे कहते हैं, स्नेक इन द टनल क्या है, डर्टी फ्लोट क्या है, आरबीआई कैसे इंटरवीन करता है डॉलर्स मार्केट के अंदर और उससे क्या क्या प्रभाव पड़ जाते हैं, और प्लस इधर की जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो यहाँ कैसे इम्पैक्ट डालती है। एक बार आया हुआ था शायद चौदह या पंद्रह में कि एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी से क्या फ़र्क पड़ जाता है। तो अब इस समय तो मैं क्या बातचीत करूंगा आपको एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी को लेकर, लेकिन वो सब बातें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम मनी सप्लाई बढ़ाते हैं, एक्सपांशन करते हैं, तो हमारी विनिमय दर पर हमारे यहाँ जो पूंजीगत प्रवाह आते हैं या यहाँ से जाते हैं उन पे उसका क्या असर पड़ता है, ये आपस में कैसे लिंक होंगे। और ये दोस्तों पढ़ना ही पड़ेगा आपको क्योंकि UPSC सवाल कर रही है, राइट। तो फॉरेन सेक्टर इस इसमें दोस्तों टॉपिक्स जो मैं लूँगा मोटे रूप में बता रहा हूँ, बाकी तो आप मेरी वेबसाइट पर जाकर मतलब एक ब्रोशर आपको दिखेगा वहाँ पर, वो ब्रोशर आप देख लें, उसके हिसाब से मैं चलूँगा। और कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स मतलब यूजलेस होते हैं तो वो हट जाएंगे और कुछ नए आते हैं तो वो आ जाएंगे। जैसे वो ब्रोशर को आप देखोगे तो ऑपरेशन ट्विस्ट नहीं दिखेगा उसमें, फॉरेक्स स्वैप नहीं दिखेगा, एलटीआरओ नहीं दिखेंगे, ये नई चीज़ें आई है तो वो आपकी क्लास में अपने आप आ जाएगी। तो आप ये नहीं सोचिए कि अच्छा ऑपरेशन ट्विस्ट तो इसमें दिया हुआ नहीं है। आप इत्मीनान से क्लास को करें और ठीक है, थोड़ी हम लोगों की फ़ीस ज़्यादा है, हम ये सब चीज़ें नहीं सोचते हैं, हम इस चीज़ पर ध्यान देते हैं कि ये शुरू से जो फीस चली हुई आ रही है वही हम लोग ले रहे हैं, ताकि जो पुराने बच्चे हैं उनको चीटेड फील ना हो कि उनसे आ, मतलब हमने कम ले लिया ज़्यादा, ऐसा लोग बोलते हैं फिर, तो उस वजह से हम नहीं करते। जो है वो उसके हिसाब से आप मतलब अपना डिसीजन ले सकते हो। और फिर सोशल सेक्टर लास्ट में पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन, ये टॉपिक्स हम लोग लेंगे। ये जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स वगैरह के जो सवाल मेंस में आए हैं जीएस सेकंड में, वो सब मैं कराऊंगा अपने आप इस वाले चैप्टर में। और गरीबी का सिस्टम क्या है, कैसे हम उसका असेसमेंट करते हैं इंडिया में, और अमर्त्य सेन का कॉन्सेप्ट क्या है, और हम जो कॉन्सेप्ट फॉलो करते हैं उसकी क्या कमियां हैं, और भारत में किस विधि का प्रयोग होता है, वर्ल्ड बैंक कौन सी विधि का प्रयोग करता है, हमारे यहाँ गरीबी का स्तर यानी कि इंसिडेंस क्या है, जो अभी जीएस सेकंड में एक वर्ड आया था इंसिडेंस और एक इंटेंसिटी, दोनों पूछे गए थे। तो इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी हमारे यहाँ कितनी है, और दोस्तों गरीबी हम कैसे दूर कर सकते हैं, ट्रिकल डाउन क्या है, ये सब चीज़ें। बेरोजगारी का अर्थ हम देखेंगे, बेरोजगारी के प्रकार कौन से हैं, बेरोजगारी की दर वगैरह क्या चल रही है, इस तरह की चीज़ें। और इन्फ्लेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट हो जाता है इसमें। मैं जो अभी थोड़ी देर पहले कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का नाम ले रहा था, ऐसे डिमांड पुल इन्फ्लेशन का नाम ले रहा था, ऐसे एक होती है कोर इन्फ्लेशन, हेडलाइन इन्फ्लेशन, ये सब जो अलग अलग वेराइटी है इनके क्या मतलब है। भारत में इन्फ्लेशन टारगेटिंग का जो कॉन्सेप्ट शुरू हुआ वो क्या है, फिलिप्स कर्व की थ्योरी हम लोग पढ़ेंगे इस क्लास में, और फिलिप्स कर्व की थ्योरी पर सवाल पूछता है UPSC हमेशा। और दोस्तों मुद्रास्फीति से किस किन लोगों को लाभ होता है, किन को नुकसान होता है, इस तरह के टॉपिक्स लेंगे दोस्तों। तो ये हमारी क्लास की डिजाइनिंग है मित्रों, इसके हिसाब से हम लोग चलेंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आप देखते हैं कि प्रश्न किस तरह के पूछे जाते हैं UPSC में, नेचर ऑफ क्वेश्चंस क्या है, तो दोस्तों करंट से रिलेटेड प्रश्न आते हैं। UPSC कोई भी करंट रिलेटेड प्रश्न को पूछ लेती है, ऑप्शंस में डाल देती है। जैसे इस बार के ऐसा लगता है स्टूडेंट कह रहे हैं कि भाई करंट का नहीं पूछा इस बार के पेपर में, ऐसा नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता दोस्तों। जैसे आप उसमें देखेंगे पेपर में तो आपको कॉमर्शियल पेपर्स वगैरह ऐसे ऑप्शंस में दिखेंगे, और वो कॉमर्शियल पेपर दोस्तों चर्चा में रहे हैं हमारे देश में। दीवान हाउसिंग फाइनेंस का नाम सुना होगा आपने, I L and F S का नाम सुना होगा। ये जो बड़ी बड़ी एन बी एफ सीज थी ये कॉमर्शियल पेपर का भुगतान नहीं कर पाई थी और ये डिफ़ॉल्ट कर गई थी।
तो वो UPSC ने जो ऑप्शंस बनाए थे इस बार के पेपर में कुछ प्रश्नों को लेकर, उनमें उनका जिक्र आ रहा था। तो ये करंट को लेकर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पूछता है UPSC जरूर। कंसेप्चुअल प्रश्न आते आते हैं, जैसे जीडीपी होता है, ऊपर दे दिया जीडीपी होता है और चार ऑप्शन दे दिए। एक ऑप्शन में लिख दिया एक देश की घरेलू सीमा के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का बाजार मूल्य आया हुआ है इस तरह से। तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी तो आपकी बेस्ट होनी चाहिए, क्योंकि ये सवाल अगर आपके गलत हो गए तब तो आप कुछ कर ही नहीं पाओगे। कॉन्सेप्ट आपका स्ट्रांग होना चाहिए ताकि कम से कम कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई भी प्रश्न आता है तो आप आराम से कर सकते हो। थ्योरेटिकल प्रश्न भी पूछे जाते हैं, जैसे अभी पूछा था एक व्यक्ति मुद्रा निकाल लेता है, अपना धन निकाल लेता है एक लाख रुपए, तो मनी सप्लाई पे इसका क्या असर पड़ेगा। और मैंने अपने यूट्यूब डिस्कशन जो मैंने दृष्टि में किया उसमें मैंने साफ तौर से एक डायग्राम बनाया था उस video के अंदर <coughs> कि ये मनी सप्लाई होती है, ऐसे खड़ी रहती है, हमारे पैसे निकालने से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस तरह का एक चित्र मैंने बना रखा है, वो मैं जब पढ़ाऊंगा तब आपसे विस्तार से बात करूंगा। ट्रेंड रिलेटेड प्रश्न आते हैं कि पिछले एक दशक में भारत का राजकोषीय घाटा लगातार बढ़ा है, पहले बढ़ा बाद में कम हो गया है, इस तरह के ऑप्शंस देते हैं। जीडीपी लगातार बढ़ा है, जीडीपी की ग्रोथ रेट लगातार बढ़ी है, कौन सा कथन सत्य या असत्य है। ट्रेंड, ट्रेंड जो होता है वो लंबे पीरियड के लिए होता है, मतलब पिछला पाँच साल पूछ लेंगे, पिछला दस साल पूछ लेंगे। अब आजकल आप पढ़ रहे होंगे अखबारों में कि हमारा जो चालू खाता है, भुगतान संतुलन का जो चालू खाता है वो सरप्लस में आ रहा है, तो उस पर सवाल बना देगा कि पिछले एक दशक में भारत का चालू खाता, जिसमें हम आयात निर्यात वगैरह करते हैं, चालू खाता निरंतर अधिशेष में आया है, इस तरह से वो बना सकते हैं। स्कीम रिलेटेड सवाल आते हैं हमेशा, कुछ न कुछ जो सोशल वेलफेयर की स्कीमें हैं उनको लेकर सवाल करते हैं। तो ये करंट ध्यान रखिए, कॉन्सेप्ट ध्यान रखिए, कुछ थ्योरी आपको पढ़नी पड़ेगी। अब कौन सी थ्योरी पढ़नी है, कितनी पढ़नी है, वो टीचर के ऊपर चला जाता है। ये आप लोग नहीं समझ पाओगे कि थ्योरी कितनी पढ़ी जानी चाहिए, राइट। और ट्रेंड रिलेटेड प्रश्न ध्यान में रखने हैं, पिछले एक, एक दशक की ट्रेंड्स जो भी है Economics में, अलग-अलग फील्ड्स में, वो आपको पता होनी चाहिए। और स्कीमों की आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए, खास तौर से कौन सी स्कीम है जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है।
सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं। और ये जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, शिवराज सिंह चौहान पैनल बना था जो नीति आयोग ने बनाया था, उसको सब ग्रुप बोला गया। उसने फिर इनका रेशनलाइजेशन किया, यानी कि विवेकीकरण किया, उनको ज़्यादा बढ़िया मतलब इनकी कैटेगरी बनाई। तो वो लिस्ट मैं आपको दूंगा, उसमें एक तो है core of the core scheme है, एक है कोर स्कीम है, एक है ऑप्शनल स्कीम है। तो मुझे ऐसा लगा कि कोर स्कीमों पर ज़्यादा UPSC सवाल करता है, तो वो जब हम पढ़ेंगे तो उस दौरान मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन स्कीमों को तैयार करना है। ठीक है दोस्तों, तो ये नेचर ऑफ क्वेश्चंस के बारे में बातचीत हुई। और लास्ट में हम पहुंच जाते हैं कि हमें क्या पढ़ना चाहिए, रिसोर्स हमारे पढ़ाई के क्या होने चाहिए। सबसे अपरिहार्य जो मेरे को लगता है वो ये लगता है अनसोल्ड पेपर सिंस 2012, UPSC के 2012 से। अब आप कहेंगे कि 2012 का ही चुनाव मैंने क्यों किया, तो आप 2012 का PT पेपर देखते हो तो सबसे ज़्यादा Economics के सवाल दिखेंगे और सवालों का जो स्तर था वो भी बहुत मुश्किल था। अगर उस लेवल को ध्यान में रखकर आप तैयारी करते हो तो मुझे लगता है कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी, अच्छी तैयारी करने पर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो 12 से लेकर अब तक के जो PT के पेपर्स हैं वो तो सबसे पहले आपको देखने हैं, उसकी सबसे पहले, और नहीं है आपके पास तो आज ही इनको ले आओ आप। बेसिक बुक के रूप में एक आईसी ढींगरा सर की किताब आती है, ईश्वर चंद्र ढींगरा, और उनकी किताब आपको नहीं मिले तो ओहरी और जैन की किताब आती है, छोटी बुक है। आप बुक सेलर को बोलेंगे कि मेरे को UPSC की तैयारी के हिसाब से जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से Indian Economy की पुस्तक चाहिए तो वो आपको दे देंगे। प्लस दोस्तों सर्वे और बजट्स आपको देखने पड़ेंगे, और ये भी क्या कि लास्ट मतलब थ्री इयर्स के, अभी थ्री इयर्स को समझने के लिए एक तो अब आने वाला वो देखना है, और एक अभी का जो चल रहा वो देख लो, एक पिछले साल का देख लो आप। तो तीन वर्ष के कम से कम सर्वे और बजट को आपको देख लेना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि मैं जब क्लास लूंगा तो वो अपने आप आपकी क्लास में रहेंगे, जब मैं लिखाऊंगा तब आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये कहाँ से लैंग्वेज आ रही है, राइट। तो वो अपने आप कंप्लीट होंगे और फिर मैं करंट अपडेट आपको करवाऊंगा ही, तो कमी वैसे नहीं छूटनी चाहिए। और आप अपने हिसाब से, और जो भी लोग इस क्लास इस video को देख रहे हैं, मुझे ये तो नहीं पता है कि वो हमारे छात्र हैं या हमारे छात्र होंगे, तो वो अपने हिसाब से भी अगर कुछ करना चाहे तो मैं उनको बता रहा हूँ। बाकी मेरी क्लास में तो ये आपको कुछ यूज करने की ज़रूरत नहीं है। किताब भी मतलब आप रखो, पढ़ो, बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी मैं फ्रेम बना दूंगा और उसको बेस बना लो आप, और थोड़ा बहुत अगर सुधार आपको ज़रूरी लगता है तो वो उन नोट्स में करते जा सकते हो आप। कोई आदमी परफेक्ट नहीं होता, मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ। तो आपको लगता है कि सर ने ये कमी छोड़ दी तो आप उसको पूरी कर लो, मेरे से डिस्कस भी कर सकते हो कि सर क्या मैं ये ऐड कर सकता हूँ, तो मैं बिल्कुल ईमानदारी के साथ आपको बता दूंगा कि हाँ ये किया जा सकता है। न्यूज़पेपर आप ज़रूर देखें, हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस वगैरह, राइट, तो वो बहुत ज़रूरी है। उससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा कि मैं अपडेटेड हूँ, क्या इंडिया में हो रहा है इस चीज़ इंडिया में या वर्ल्ड में, उसके प्रति मैं वाकिफ़ हूँ। तो दोस्तों इस तरह से ये हमारा मतलब एक प्रकार की परिचय प्रकार की क्लास थी और उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, मुझे ज़रूर ये उम्मीद है। और दोस्तों अगला video जो मेरा होगा वो अब मैं मेन क्लास की तरफ जाऊंगा और राष्ट्रीय आय जो मैंने आपको पहले कहा कि जिस तरह का टॉपिकल डिवीजन मैंने आपके सामने रखा उसके हिसाब से हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो जो मेरी पहली क्लास होगी वो नेशनल इनकम और प्रोडक्ट से होगी, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> और ये सारी मतलब जो भी कोई दिक्कत आती है, व्यूज़ हम दो व्यूज़ देते हैं और आपकी रिक्वेस्ट पे हम व्यूज़ बढ़ा भी देते हैं, और हमें पता है कि हमारे सभी बच्चे ऑनेस्ट हैं और ऑनेस्टी के साथ वो काम करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है उस लेवल पर। और तीसरी बात ये है कि ये जितने टॉपिक्स हुए हैं आपके सामने रखे, इनके टेस्ट भी मैं लूँगा, टॉपिक वाइज टेस्ट लूँगा, मतलब पचास पचास आइटम के टेस्ट होंगे, तो वो टेस्ट पेपर बना के हम अपलोड करेंगे और आप उनको डाउनलोड करके वो एक सैंपल के हिसाब से आप अपने पास रखिए और उत्तर हम दे देंगे, उनसे आप तुलना कर लीजिए कि आपका कितना सही और गलत हुआ है। जनरल टेस्ट भी मैं लास्ट में लूँगा और करंट अफेयर्स की क्लास जो होगी उसके बाद में भी एक टेस्ट लूँगा। तो और टेस्ट जो पेपर हम डिज़ाइन करते हैं उसमें ये भी ध्यान रखते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हम डालें और उसको एज ए सप्लीमेंट्री हम लोग इस्तेमाल करें, जो भी हमने पढ़ाया उसमें वो सप्लीमेंट करें वो प्रश्न। इस नीयत के साथ हम प्रश्न पत्र बनाते हैं और जितने भी वो प्रश्न बनाएंगे वो मैं ही बनाऊंगा और कोई स्टाफ नहीं है, इस बात की मैं घोषणा करता हूँ। वो पेपर मेरे हाथ के रहेंगे आपके लिए, तो उसके लिए भी आप निश्चिंत रहिए। और प्रश्न बनाना भी उतना आसान नहीं है और मैं कई बार टेस्ट सीरीज़ वगैरह को अच्छा नहीं मानता क्योंकि उसमें जो पेपर सेटिंग होती है वो जो अच्छे टीचर्स हैं वो लोग नहीं करते हैं, एक बीच का स्टाफ करता है और उसको आइडिया पूरी तरह से होता नहीं है। और मैं उन मतलब मान लीजिए आपने मेरी क्लास की और किसी टेस्ट सीरीज के सवाल आप नहीं कर पा रहे हो तो उसका उत्तरदायी मैं नहीं हूँ। आप जो भी सवाल मेरे से करेंगे वो UPSC या स्टेट पीसीएस में आया हुआ हो, वो सवाल आप मेरे सामने लेके आएंगे, उनके लिए मैं जवाब दे हूँ। राइट दोस्तों। तो और अमेजन का हमारा सर्वर है, इनक्रिप्टेड वीडियोस दोस्तों रहते हैं हम लोगों के। तो जब आप वीडियो चलाएंगे, मतलब जैसे ही क्लिक करेंगे तो थोड़ा वो मूव करेगा और थोड़ी देर के लिए आपको ऐसा लगेगा कि वहाँ पर कुछ नहीं है, तो वो सिस्टम में इंडिकेशन जाता है और वहाँ से वो वीडियो लेके आता है, ताकि उसका मतलब कोई गलत दुरुपयोग नहीं करे, इस तरह का कोई सिस्टम है। तो आपके सामने जैसे ही वीडियोस दिखेंगे, आप क्लिक करेंगे तो वो थोड़ी देर के लिए गायब हो जाएगा वहाँ से और फिर वो आएगा वहाँ पर, राइट। और फिर वो चलने लगेगा थोड़ा घूमने के बाद। तो एक बार चलने के बाद कोई परेशानी उसमें नहीं है। जब आप देखना शुरू करो तो आप देखते जाओ, लॉग आउट मत करो उससे, नहीं तो वो व्यू काउंट हो जाता है लॉग आउट करने की वजह से। आप उसी के अंदर ही रहो और आगे पीछे करते रहो, जितनी बार देखना देखते रहो, व्यूज काउंट नहीं होते हैं उस चीज़ के लिए। और दूसरी एक सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो ये है कि जो लोग ऑनलाइन में एडमिशन लेंगे उनको ऑफलाइन फ्री देंगे हम लोग। मतलब आप जब भी ऑफलाइन क्लास शुरू होगी आपका स्वागत है, आप निःशुल्क हमारी क्लास में विराजमान हो सकते हैं, राइट। तो धन्यवाद दोस्तों आ, मुझे समय देने के लिए, और फिर देखते हैं कब आप लोगों से मतलब मुलाकात होती है मेरी। Thank you.